तो अ, सबसे पहले बात करते हैं हम शो रनिंग कॉन्फ़िगरेशन की, ठीक है। लेकिन इन सबसे पहले, इन टॉपिक को करने से पहले आ, मैं पहले एक चीज दिखाना चाहूंगा कि जो हमारी ये मैंने एक एग्जांपल लिया, मैंने एक टोपोलॉजी बनाया है, ठीक है। इस टोपोलॉजी के अंदर आप देख सकते हो कि मेरे पास दो पीसी हैं, ठीक है, पीसी जीरो एंड पीसी वन, ठीक है।
हम्म।
पीसी जीरो की जो आईपी है which is one ninety two one sixty ten dot ten slash twenty four के अंदर है, ये है हमारा ट्वेंटी डॉट टेन। और आप देख सकते हो कि दोनों के दोनों जो नेटवर्क है which is different network में है। ये नेटवर्क वन है एंड ये नेटवर्क टू है, ठीक है।
डिफरेंट टू है।
और मैंने इनको किससे कनेक्ट कर रखा है, एक स्विच से कनेक्ट किया कर रखा है। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या अगर मैं इस सिस्टम से बैठ के इस सिस्टम को पिंग करूं, क्या मेरा पिंग सक्सेसफुल होगा या नहीं? मेरा पहला question. If I ping, okay okay, अभी विजिबल आवाज क्लियर है?
एक मिनट, आवाज नहीं आई थी।
एक सेकंड, सॉरी, एक second, hold on hold on hold on hold on. अभी आवाज है मेरी क्लियर? हेलो,
आवाज खबर है नहीं। हाँ सर, आवाज नहीं आ रही है।
मेरी मेरी बिल्कुल भी आवाज नहीं आ रही है? एक सेकेंड,
नहीं, आवाज नहीं। हाँ, अभी आ रही है, अभी आ रही है।
ओके अभी आ रही है ना, ओके ग्रेट। बीच में चली गई थी, हो सकता है नेटवर्क वेटवर्क का कुछ इशू हो।
हाँ।
सो मेरा क्वेश्चन ये था कि मेरे पास नेटवर्क वन पे एक पीसी है टेन डॉट टेन और अंदर पीसी टेन डॉट टू, ठीक है।
यस।
दो मेरे पास पीसी हैं, दोनों के ऊपर मैंने आईपी दिया हुआ है और दोनों को मैंने किससे कनेक्ट किया हुआ है, एक स्विच के साथ। किसके साथ कनेक्ट किया है?
फिर से
स्विच के साथ कनेक्ट किया है। अब मैं पीसी जीरो अगर यहां से बैठ के मैं पिंग करता हूं इस वाले पीसी को, तो क्या पिंग मेरा सक्सेसफुल होगा या नहीं होगा? मेरा पहला क्वेश्चन।
होगा।
होगा। तो पहले हम लोग आईपी एड्रेस वगैरह चेक कर लेते हैं, तो इस पे चलते हैं। और आईपी एड्रेस चेक करने के दो तरीके हैं, या तो मैं डायरेक्टली देख सकता हूँ या फिर कमांड प्रॉम्प्ट पे आ सकता हूँ। कमांड प्रॉम्प्ट पे लिए आपको कहाँ पे आना, देखो सबसे पहले मैंने इस पे क्लिक किया और ये कमांड प्रॉम्प्ट है, this is my command prompt, ये मेरा कमांड प्रॉम्प्ट है। और इस कमांड प्रॉम्प्ट को मैं क्या करूंगा, जस्ट क्लिक, यहाँ मेरा कमांड प्रॉम्प्ट आ गया।
ओके,
अब मुझे को एक कमांड टाइप करना है which is IP config. ये कमांड होती है हमारी आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगरेशन को देखने के लिए, ठीक है।
यस।
मैंने एंटर किया, इसको मैक्सिमाइज कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि इसके ऊपर जो आईपी है which is one ninety two one sixty eight ten dot ten,
ten
ठीक है, ये मेरा आईपी एड्रेस है। एंड सबनेट मास्क क्या है, two double five two double five two double five dot zero, right, ठीक है।
zero. यस।
अब हम करते हैं दूसरा वाला पीसी चेक, इस पे चलते हैं, कमांड प्रॉम्प्ट पे चलते हैं और यहाँ पे मैं डालता हूँ आईपी कॉन्फ़िग, इसकी वही ट्वेंटी डॉट टेन, राइट। एक है मेरा टेन डॉट टेन और एक है ट्वेंटी डॉट टेन, ठीक है।
यस।
सो मेरा क्वेश्चन ये था कि मैं अगर इस सिस्टम से बैठ के मैं पिंग करता हूं किसको, 20.10 को, ठीक है, पिंग 192.168.20.10 को, तो क्या मेरा पिंग सक्सेसफुल होगा या नहीं, ये मेरा क्वेश्चन था। आपने कहा कि ये पिंग मेरा क्या होगा, हो जाएगा, है ना। तो देखते हैं करके कि होता है कि नहीं होता है।
हाँ।
तो मेरा यहाँ पे पिंग सक्सेसफुल नहीं हो रहा है, रिक्वेस्ट टाइम आउट आ रहा है, ठीक है।
एक यस।
<clears throat> क्यों हो रहा है? सबसे पहली बात, हम अगर बात करें, मेरे पास क्या है यहाँ पे, एक दो पीसीज हैं, दो पीसी के ऊपर मैंने आईपी एड्रेस दो डिफरेंट नेटवर्क के दिए हुए हैं और मैंने इन डिवाइसेस को किससे कनेक्ट किया है, एक स्विच के साथ।
यस।
तो सबसे पहले मैं एक चीज आपको क्लियर करूं कि जो स्विच है हमारा वो हमेशा एक सेम नेटवर्क के अंदर कम्युनिकेशन करा सकता है, दो डिफरेंट नेटवर्क के बीच में स्विच can not be communicate.
स्विच। Okay.
मतलब अगर मैंने एक स्विच के साथ दो पीसी अटैच किए हुए हैं, जैसे कि आप मेरे डायग्राम में देख सकते हो, और दोनों पीसीज के अंदर मैंने दो डिफरेंट सबनेट्स के आईपी दिए हुए हैं। एक को मैंने दिया है क्लास सी, दोनों क्लास सी के ही हैं बट नेटवर्क दोनों अलग-अलग हैं, क्योंकि स्टार्टिंग के जो 24 ऑक्टेट हैं आप देख सकते हो, जो सॉरी 3 ऑक्टेट्स हैं वो 192.168.10 है और दूसरे वाले के अंदर 20 है, यानी ये वाला ऑक्टेट मेरा मिसमैच हो गया, मींस ये मेरा एक डिफरेंट नेटवर्क से चला गया।
डिफरेंट। ट्वेंटी।
तो अभी मैंने डिवाइसेस किससे साथ कनेक्ट किया हुआ है, स्विच के साथ।
यस।
तो हमेशा माइंड में रखना, ये चीज ध्यान रखना कि स्विच के साथ अगर दो डिफरेंट पीसीज के अंदर दो डिफरेंट सबनेट्स हैं, ठीक है, तो वो आपस में कम्युनिकेशन नहीं कर सकते।
स्विच। हम्म।
स्विच कभी भी दो डिफरेंट नेटवर्क के बीच में कम्युनिकेशन नहीं करा सकता, कभी भी नहीं। मुझे इसके लिए क्या चाहिए होगा, एक राउटर।
ओके।
मुझे क्या चाहिए होगा, एक राउटर।
राउटर।
विदाउट राउटर, क्योंकि मैंने आपको बताया था, हमने कल देखा भी था जब हमने फर्स्ट इंट्रोडक्शन देखा था, राउटर क्या करता है, राउटर का काम होता है दो डिफरेंट या दो या दो से, हाँ दो या उससे ज्यादा जितने भी मतलब है, दो या दो से ज्यादा जो नेटवर्क्स हैं उनके बीच में कम्युनिकेशन कराने का काम किसका होता है, मेरा राउटर का।
दो नेटवर्क। राउटर।
यानी डिफरेंट सबनेट के बीच में अगर मुझे कम्युनिकेशन कराना है, we need a router. Without router मैं ये चीज अचीव नहीं कर सकता। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मेरे को यहाँ पे टोपोलॉजी को चेंज करना पड़ेगा, मुझे स्विच को यहाँ से निकालना पड़ेगा, या तो मैं डायरेक्ट इसकी जगह एक राउटर लगा दूं, ठीक है, या तो मैं डायरेक्ट राउटर लगा दूं, या मैं क्या कर सकता हूं कि मैं इन दोनों को डिफरेंट डिफरेंट स्विच के साथ कनेक्ट करके फिर मैं उनको राउटर के साथ कनेक्ट करूं। कैसे, पहले मैं एक एक पहले मैं एक स्विच लूंगा, स्विच टू लूंगा, इसके साथ एक पीसी अटैच करूंगा, इसके साथ भी एक पीसी अटैच करूंगा, एंड यहां पे मैं राउटर लूंगा और एक राउटर का एक इंटरफेस यहां पे और एक इंटरफेस यहां पे। उसके बाद मैं इस राउटर के बेसिस पे ही मैं कम्युनिकेशन करा सकता हूं, ठीक है, विदाउट इसके पॉसिबल नहीं है, ठीक है।
यस। यस।
तो पहले हम लोग आ, हमने ये चीज देख ली, ये चीज समझ में आई आपको?
Yes sir.
ठीक है, हमारा एक टॉपिक चलेगा अभी आने वाले टाइम में राउटिंग का, ठीक है। वहां पे हम इस चीज को समझेंगे कि राउटिंग की हेल्प से कैसे दो डिफरेंट नेटवर्क आपस में कम्युनिकेशन करते हैं। मींस मेरे पास तो राउटर होगा ही होगा, लेकिन इस राउटर के साथ अंदर मुझे एक चीज करनी होगी विच इज राउटिंग. जब तक मैं इस राउटर के ऊपर राउटिंग कॉन्फ़िगरेशन नहीं करूंगा तब तक वो डिफरेंट नेटवर्क आपस में कम्युनिकेशन नहीं कर सकते, ठीक है। ठीक है, तो अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूं कि मैं चाहता हूं कि दोनों के पीसी आपस में कम्युनिकेट कर सके, तो मेरा किस तरह का डायग्राम रहेगा। यहाँ पे मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक तो डायरेक्टली मैं स्विच को हटा के मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक राउटर लगा दूंगा, ठीक है, यहाँ पे राउटर लगा दूंगा, उसके बाद मैं कर सकता हूँ।
Switch. Router.
तो हम लोग अभी सिंपल डायग्राम ही करेंगे। मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इस स्विच को मैं यहाँ से रिमूव करूंगा, ठीक है। स्विच को रिमूव करके मैं क्या लूंगा, एक राउटर लूंगा। मैं ये वाला राउटर ना लेके मैं एक छोटा सिंपल सा राउटर लूंगा, ये विच इज ये 1240 सिंपल सा राउटर ले रहे हैं, ठीक है। अब इस राउटर के ऊपर मैं क्या कर रहा हूं, मुझे अब मैंने आपको बताया था कि मेरे को यहाँ पे कनेक्ट करना है एक राउटर को किसके साथ, पीसी के साथ डायरेक्टली, है ना। यहाँ पे मैं क्या करूंगा, एक पीसी को राउटर के साथ डायरेक्टली कनेक्ट करूंगा।
Yes.
तो मैं कौन सा केबल यूज करूंगा, क्रॉस या स्ट्रेट, कौन सा केबल,
Over. Cross over.
आ, मतलब क्रॉस केबल यूज करूंगा या स्ट्रेट केबल यूज करूंगा अगर मैं राउटर को डायरेक्टली पीसी से कनेक्ट कर रहा हूं तो।
स्ट्रेट करेंगे। स्ट्रेट।
ओके, हम स्ट्रेट नहीं करेंगे क्योंकि मैंने आपको बताया था कि राउटर और switch, sorry router and PC एक ऐसे डिवाइसेस हैं जो कि सेम, जो कि सेम पिन्स के ऊपर डेटा सेंड एंड रिसीव करते हैं। तो मुझे अगर, अगर कोई ऐसा डिवाइस जो कि सेम पिन के ऊपर ही डेटा सेंड एंड रिसीव करता है तो वहां पे मुझे क्या यूज करना पड़ता है, क्रॉस केबल।
क्रॉस।
तो मैं यहाँ पे क्रॉस केबल यूज करूंगा। हाँ, अगर मैं इस राउटर को स्विच के साथ कनेक्ट कर रहा हूं तो मैं स्ट्रेट यूज करूंगा, पीसी को स्विच के साथ कर रहा हूं तो मैं स्ट्रेट यूज करूंगा, लेकिन और पीसी टू पीसी करूंगा तो मैं क्रॉस यूज करूंगा, पीसी टू सर्वर तो भी क्रॉस यूज करूंगा, पीसी टू राउटर तो भी मैं क्या यूज करूंगा, क्रॉस यूज करूंगा, ठीक है।
क्रॉस।
सो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, दोनों को क्रॉस केबल से वो करूंगा। तो मैं करके देखता हूं। तो मैंने क्या किया यहाँ पे, ये क्रॉस केबल है आपका, देख रहे हो, ये वाला जो केबल है ये मेरा स्ट्रेट केबल है और ये मेरा क्रॉस केबल है। ये जो डैश डैश बन के आ रहा है ये मेरा क्रॉस है, और ये जो स्ट्रेट बन के आ रही है ये मेरी क्या है, स्ट्रेट केबल। तो देखो मैंने क्या किया यहाँ पे, ये ये वाला केबल लिया मैंने, ऑटोमेटिक वाला, ये वाला फर्स्ट वाला।
स्ट्रेट है।
तो यहाँ पे देखो जैसे मैं कनेक्ट करूंगा तो इसने ऑटोमेटिकली, इसने क्रॉस केबल नहीं लिया, वैसे इसको क्रॉस केबल लेना चाहिए था, लेकिन मैं यहाँ पे क्या करूंगा, क्रॉस केबल लूंगा, ठीक है। एफ जीरो बाई जीरो से एफ, यहाँ पे देखो कई सारे पोर्ट्स हैं, एफ टू बाई थ्री, तो टू बाई थ्री से जोड़ लिया मैंने, फिर यहाँ पे लिया एंड यहाँ पे टू बाई फोर से एफ जीरो बाई जीरो। तो मैंने यहाँ पे दो पोर्ट्स के साथ, यानी इस पोर्ट को मैंने इनको क्या किया, पीसी को मैंने डायरेक्टली अटैच कर दिया इसके साथ, ठीक है। लेकिन मेरे को यहाँ पे एक चीज है कि मेरे को ना यहाँ पे इंटरफेस शो नहीं कर रहा है, ये कौन सा इंटरफेसेस है, अगर मैं देख के एकदम से बोलूँ तो मुझे नहीं पता है ना।
Yes.
तो मुझे इस केस में क्या करना पड़ेगा,
Yes.
मुझे इस केस में करना पड़ेगा कि मैं यहाँ पे ऑप्शन पे जाऊंगा, प्रेफरेंसेस पे आऊंगा, ठीक है। मैं कहां पे जाऊंगा, ऑप्शन then preferences, और यहाँ पे मेरे को एक चेक, एक ऑप्शन के ऊपर चेक करना पड़ेगा, which is always show port label and logical, logical workspace, यानी मुझे इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा।
Option preparation.
इस ऑप्शन के ऊपर, इस ऑप्शन को जैसे मैं टिक मारूंगा तो यहाँ पे लेबल्स आ जाएंगी। तो दिखाता हूं आपको मैं, आ गई लेबल्स।
Yes.
तो मुझे अब पता लग रहा है ना कि मेरा कौन सा इंटरफेस कहां से कनेक्टेड है। मेरा, मेरा ये वाला F two by three connected है, ये F two by four connected है, ये मेरा एफ जीरो बाई जीरो से कनेक्टेड है, ये मेरा एफ जीरो से कनेक्टेड है। मतलब आपको लेबल से ये आइडेंटिफाई हो जाता है कि आपका कौन सा पोर्ट, नहीं तो आपको बार बार कर्सर लेके जाना पड़ेगा यहाँ पे, यहाँ पे कर्सर लेके जाना पड़ेगा आपको, ये यहाँ पे इस तरीके से। तो वो, वो, वो आपका एक फिजिबल नहीं होता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे टिक कर देना है। अब मेरे को पता है कि मुझे इसके ऊपर आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करना है। अब देखो कि जो राउटर का जो इंटरफेस है, राउटर का जो इंटरफेस है, इस इंटरफेस के ऊपर जो हमारी आईपी रहेगी सेम सबनेट की रहेगी, और यहाँ पे एक डिफरेंट सबनेट की रहेगी, मैंने आपको बता रखा है, ठीक है। तो मैंने इस, इसके ऊपर दे रखा है one ninety two one sixty ten dot ten, तो मैं यहाँ पे दे दूंगा, कोई भी दे सकता हूँ, उसके अलावा टेन डॉट वन दे दूंगा यहाँ पे, मान के चलो। और इस वाले इंटरफेस में ये ट्वेंटी डॉट टेन है, तो मैं यहाँ पे क्या दे दूंगा, ट्वेंटी डॉट वन दे दूंगा।
Twenty dot one.
कुछ भी दे सकता हूँ मैं, ऐसा नहीं कि ट्वेंटी डॉट वन ही देना है, आप ट्वेंटी डॉट हंड्रेड भी दे सकते हो, लेकिन मैंने पहली वाली आईपी ले ली है, ठीक है। तो कॉन्फ़िगर करते हैं हम लोग पहले इसके ऊपर आईपी एड्रेसेस।
Yes.
तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, मैं इसका आईपी दूंगा one ninety two one sixty eight ten dot one दे दूंगा इस इंटरफेस के ऊपर, इस इंटरफेस के ऊपर, ठीक है। और दूसरे वाले इंटरफेस के ऊपर मैं दूंगा यहाँ पे ट्वेंटी डॉट वन, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, सबसे पहले इस राउटर को एक्सेस करूंगा डायरेक्टली यहाँ से, ठीक है। कल हमने किससे एक्सेस किया था, कंसोल केबल से, अभी इसको छोड़ दो, ठीक है, उसको भी हम करेंगे। अब मैंने क्या किया, इसके ऊपर क्लिक किया, सीएलआई पे चले गए। अब आईपी एड्रेस हम यहाँ पे सीएलआई पे चले जाओगे, ठीक है। और उसके बाद मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगर मोड पे चला जाऊंगा और मैं एफ टू बाई थ्री पे जाऊंगा, इंटरफेस एफ टू बाई थ्री, यानी इस वाले इंटरफेस पे आऊंगा मैं। कौन से इंटरफेस पे आऊंगा मैं, इस वाले इंटरफेस पे आया मैं, ठीक है।
तो इस
तो टू बाई थ्री पे किया एंटर, और आईपी एड्रेस मैंने दे दिया one ninety two one sixty eight ten dot one दे दिया,
वन पे
और सबनेट मास्क भी देना है यहाँ पे, क्योंकि सबनेट मास्क मैंने नहीं देके एंटर मारा तो मुझे को इसने क्या दे दिया, इनवैलिड इनपुट डिटेक्ट कर दिया। तो मुझे सबनेट, हाँ, तो मुझे यहाँ पे सबनेट मास्क भी जो है देना पड़ेगा, ठीक है।
इनपुट डिटेक्टर
एक इंटरफेस के ऊपर हमने, सर अभी भी नहीं लिया इसने, देखो टेन डॉट, देखिए invalid input detect, okay hold करो।
ये फर्स्ट नेटवर्क का होगा।
मेरे ख्याल से जो ये इंटरफेसेस है ना, इस इंटरफेस के ऊपर आईपी एड्रेस, ओके बेसिकली ये वाला हमने राउटर थोड़ा गलत ले लिया, इस राउटर के ऊपर आईपी एड्रेस ले नहीं रहा है, तो हम लोग कोई दूसरा राउटर ले लेते हैं, टू नाइन डबल वन ले लेते हैं, ठीक है, ये वाला ले लेते हैं।
हम्म।
और ठीक है, ये गिग जीरो बाई जीरो है, गिग जीरो बाई वन है, ठीक है। तो इस पे चलते हैं वापस से सी एल आई पे चलते हैं और हम यहाँ पे इनेबल पे क्लिक करेंगे।
हम्म।
सबसे पहले हमें इनेबल पे जाना पड़ेगा, आपको पता है, है ना। और ये गीगाबिट जीरो बाई जीरो है इधर वाला, तो मैं इसके ऊपर मैं आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करूंगा।
यस।
कॉन्फ़िग मोड पे जाएंगे हम लोग, इंटरफेस गिग जीरो बाई जीरो पे जाएंगे और आईपी एड्रेस हमने दे दिया
one ninety two dot sixty one
one ninety two one sixty one ten dot one, two double five two double five dot two double five dot zero हो गया।
zero.
और एग्जिट करो, यहाँ से बाहर आओ। अब interface gigabit zero by one पे चलो, यानी इस वाले इंटरफेस पे चलेंगे और इसके आईपी क्या देंगे, twenty dot one. I IP address समझ में आ रहा है ना?
Twenty yes. Yes sir.
ओके, कुछ समझ में ना तो जरूर पूछ लेना बीच में, ठीक है। और मैंने इसको क्या कहते हैं, डू राइट कर दिया, मतलब डी, डी ओ डब्ल्यू आर से मतलब मेरी जो कॉन्फ़िगरेशन है वो क्या हो जाएगी, सेव हो जाएगी, ठीक है, सेव हो गई। नाउ अब क्या है कि मैं सबसे पहले, सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इस पीसी से इस राउटर के इस इंटरफेस को पिंग करके देखूंगा क्या पिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि ये सेम सबनेट का है ना, यहाँ पे ये सेम सबनेट का तो ये पिंग होना चाहिए, ठीक है।
Yes. Yes.
तो मैं इस पे गया, कमांड प्रॉम्प्ट पे गया और कमांड प्रॉम्प्ट पे मैंने पिंग किया one ninety two one sixty eight ten dot one को, इस वाले इंटरफेस को पिंग किया, एंटर किया। ये इस वाले इंटरफेस को तो पिंग कर ही नहीं रहा है, है ना।
Hmm.
देखो एक तो पिंग नहीं कर रहा है, रिक्वेस्ट टाइम आउट हो रहा है, क्या रीजन हो सकता है? रीजन यहाँ पे ये हो सकता है, या यही है रीजन कि देखो मैंने इंटरफेस के ऊपर आईपी एड्रेस तो असाइन कर दिया, लेकिन मैंने आपको बताया था कि राउटर का इंटरफेस बाय डिफॉल्ट क्या होता है, शट डाउन। बाय डिफॉल्ट क्या होता है, शट डाउन।
Shut down.
तो मुझे इसको क्या करना पड़ेगा, अप करना पड़ेगा।
Yes.
तो कमांड क्या होती है, नो शटडाउन। मतलब क्या है कि मुझे उस इंटरफेस के ऊपर जाना पड़ेगा और इसको नो शट करना पड़ेगा। आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो स्टेटस है वो रेड में है, रेड है ना, रेड का मतलब है कि मेरा इंटरफेस क्या है अभी, डाउन है।
Yes.
ये तो लॉजिकल टोपोलॉजी इसलिए डाउन देख पा रहे हो, लेकिन रियल टाइम पे आपको देखने के लिए कि आपका इंटरफेस ये डाउन है नहीं है, तो क्या करोगे आप, चेक करने के लिए कमांड होती है शो
Shut down.
आईपी इंटरफेस ब्रीफ, ये कमांड होती है। एंटर करोगे तो देखो गीगाबिट जीरो बाई जीरो के ऊपर आईपी एड्रेस टेन डॉट वन है, गीगाबिट जीरो बाई वन के ऊपर क्या है, ट्वेंटी डॉट वन है, as per my topology, okay है।
one
लेकिन एक चीज देखो कि मेरे पास जो मेरा टेन डॉट वन है वो क्या है, इसका स्टेटस एडमिनिस्ट्रेटिवली डाउन।
and down.
क्यों डाउन है? क्योंकि ये बाय डिफॉल्ट मैनुअली, ये बाय डिफॉल्ट क्या होता है, शटडाउन मोड पे ही होता है, डाउन ही होता है आपका इंटरफेस। तो मुझे इसको <coughs> सॉरी, मुझे इसको मैनुअली क्या करना पड़ेगा, अप करना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं गीगाबिट इंटरफेस पे जाऊंगा जीरो बाई जीरो पे और उस कमांड को कहां पे क्या डालूंगा, नो शट कमांड। तो चलो कॉन्फ़िगर मोड पे गए, इंटरफेस गीगाबिट जीरो बाई जीरो पे चले गए और मैंने क्या दिया यहाँ पे, नो शट।
No zero by zero.
जैसे मैंने नो शट कमांड दिया, यहाँ पे एक मैसेज आया interface gigabit zero by zero change state to up.
Shut
Check करो, यहाँ पे मैं डू कीवर्ड लगाऊंगा, show IP interface brief,
shut
do show IP interface brief, enter. अब क्या दिखा रहा है ये,
up
अप, ठीक है। तो मैं अब यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको पिंग करता हूँ। अब हो रहा है पिंग।
हो रहा
<coughs> मैंने पिंग किसको किया पता है ना, मैंने इस इंटरफेस को पिंग किया है, इस इंटरफेस को पिंग किया है, ठीक है।
यस
ऐसे ही मुझे इसको भी अप करना पड़ेगा, तो वापस से चलो इसके ऊपर
कॉन्फ़िग
और इंटरफेस, पहले मैं यहां से एग्जिट करूंगा अभी फिलहाल। इंटरफेस गीगाबिट जीरो बाय वन पे चलते हैं और यहाँ पे कमांड देना है मैंने जो no shutdown,
shut down
<coughs> enter किया, ये भी अप हो गया। आप करो यहां से इसको पिंग, पिंग 192.168.20.1, पिंग हो रहा है ना।
यस
<coughs> अब मेरे को क्या है, मैंने आपको बताया था कि अब मैंने क्या है, यहाँ पहले स्विच था मेरे पास, है ना, तो स्विच के वजह से क्या हो रहा था कि ये दोनों पीसी आपस में कम्युनिकेशन नहीं कर पा रहे थे। क्यों नहीं कर पा रहे थे? क्योंकि स्विच कभी भी दो डिफरेंट नेटवर्क के बीच में कम्युनिकेशन नहीं करा सकता। ये हमने क्लियर किया था।
ये गलत यस
मैंने बताया था कि मुझे उसके लिए मुझे क्या चाहिए होगा, अगर मुझे मुझे चाहिए होगा राउटर, तो मैंने यहाँ पे राउटर ले लिया है, है ना।
यस
तो अब मेरी कम्युनिकेशन होनी चाहिए, होनी चाहिए ना। तो, तो ट्राई करते हैं कि होता है कि नहीं होता है।
होनी चाहिए।
तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, पिंग करूंगा। ये मेरी इस वाले सिस्टम पे हूं मैं अभी, मैं कौन से सिस्टम पे हूं, मैं हूं अभी इस वाले सिस्टम पे टेन डॉट टेन के ऊपर, ठीक है। तो
टेन
हाँ टेन नहीं नहीं, अभी मैं कौन से, अभी मैंने जो कंसोल ले रखा है, ये जो मैंने पास ये जो ब्लैक स्क्रीन आ रही है किसकी आ रही है, इस वाले पीसी की आ रही है ना।
ट्वेंटी डॉट हाँ कंसोल टेन की हाँ टेन पॉइंट
हाँ मैं पिंग, मैं पिंग करूंगा ट्वेंटी डॉट वन को, है ना।
यस
हाँ तो मैं यहां से पिंग करूंगा one ninety two one sixty eight ट्वेंटी डॉट टेन को, टेन को, टेन को, है ना, मैं एंटर करूंगा, <clears throat> लेकिन अभी भी मेरा पिंग नहीं हो रहा है।
वन टेन टेन हाँ।
देखो, जबकि मैंने बताया था कि मुझे राउटर लगाना पड़, लगाने से ही क्या होगा कि मेरा राउटर के मतलब अगर मैं, हाँ कम्युनिकेशन होना चाहिए, लेकिन तभी भी कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है, ठीक है।
कम्युनिकेट।
तो अब रीजन क्या हो सकता है? तो रीजन ये है कि जब भी हम कभी किसी पीसी को डिफरेंट नेटवर्क के साथ अगर कम्युनिकेशन कराना चाह रहे हैं तो इस पीसी के ऊपर एक चीज कॉन्फ़िगर होना चाहिए विच इज डिफॉल्ट गेटवे। आपके पास होता है ना डिफॉल्ट गेटवे का ऑप्शन, मैं दिखा, मैं दिखाता हूँ।
यस।
अगर मैं आपको रियल डिवाइस के ऊपर दिखाऊं, अगर रियल इंटरफेस पे जाऊं तो मैं अगर मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी पे जाऊं तो यहाँ पे IPv4 में जाते हैं तो हमें पता होता है कि हमें एक देना होता है आईपी एड्रेस,
सबनेट मास्क।
आईपी एड्रेस देना होता है, सबनेट मास्क, और एक हमें डिफॉल्ट गेटवे भी सेट करना होता है। डिफॉल्ट गेटवे आपका एक तरह का मान के चलो एक गेट है जिससे आप डिफरेंट नेटवर्क में जा सकते हो। अगर मान के चलो आप अपने घर पे हो, ठीक है, आप अपने घर के अंदर हो और आपको मार्केट जाना है, आपको कहाँ जाना है?
हम्म,
मार्केट जाना है। तो मार्केट जाने के लिए आपको कहाँ से जाना पड़ेगा? आपको अपने गेट से।
जी।
अगर घर के अंदर आपकी गेट नहीं है तो क्या आप मार्केट जा सकते हो?
नहीं।
सेम थिंग यहीं पे भी वही चीज अप्लाई होती है कि अगर मुझे एक डिफरेंट नेटवर्क पे जाना है तो मुझे क्या चाहिए होगा? एक गेटवे चाहिए होगा।
गेट।
तो गेटवे बेसिकली कुछ नहीं है, gateway is a IP address of the router interface. Means जो मेरा राउटर है उसका आईपी एड्रेस मेरे को कहां पे कॉन्फ़िगर करना होता है? डिफॉल्ट गेटवे के ऊपर। <coughs> डिफॉल्ट गेटवे के बिना कभी भी हमारा कम्युनिकेशन नहीं हो सकता। अब यहाँ पे डिफॉल्ट गेटवे कॉन्फ़िगर करने की जरूरत क्यों पड़ी, हम लोग पैकेट फ्लो पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में, पैकेट फ्लो को हम लोग डिस्कस करेंगे और पैकेट फ्लो के अंदर आपको इसका यूज पता लग जाएगा, ठीक है।
हम्म,
तो हम लोग पैकेट फ्लो में अंदर इस चीज को डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी हमें बस इतना ध्यान रखना है कि अगर मुझे डिफरेंट नेटवर्क में के साथ कम्युनिकेशन करना है, we need a default gateway address. Without default gateway के मैं किसी नेटवर्क, दूसरे नेटवर्क के साथ कम्युनिकेशन नहीं कर सकता। अगर देखो, अगर मैं with in a network communication करना चाहता हूं, विद इन अ नेटवर्क अगर मैं कम्युनिकेशन करना चाहता हूं तो मुझे किसी भी गेटवे की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। अ, एक सेकेंड बेटा, नीचे जाओ आप प्लीज। सो, अगर मेरे पास डिफरेंट नेटवर्क है तभी मुझे गेटवे की रिक्वायरमेंट है, ये भी ध्यान रखना। मुझे गेटवे कब चाहिए होगा? जब मैं एक डिफरेंट नेटवर्क के साथ कम्युनिकेशन कर रहा हूंगा। लेकिन अगर मुझे with in a network communication करना है, है ना, मींस मेरे पास एक नेटवर्क है 192.168.10.0, तो 10.0 मतलब है कि 1 2 3 4 1 से लेके 254 आईपी हमें मिलता है। इनमें से अगर मुझे किसी आईपी के साथ कम्युनिकेशन करना है तो मुझे कोई गेटवे की रिक्वायरमेंट नहीं है।
गेटवे मुझे तभी जरूरत पड़ेगा, यानी गेटवे की आईपी मुझे तभी कॉन्फ़िगर करनी पड़ेगी जब मैं एक डिफरेंट नेटवर्क के साथ कम्युनिकेशन करना चाहूंगा, तभी। अदरवाइज आपको डिफॉल्ट गेटवे की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये चीज क्लियर हुई कि डिफॉल्ट गेटवे हम कब यूज करेंगे और डिफॉल्ट गेटवे हम कब यूज नहीं करेंगे। क्लियर है ये चीज?
हाँ सर।
ओके, सो अब हमें क्या करना है, अब हम देख रहे हैं कि अब हम बताओ कि अभी जो मैं एज पर माई सिनेरियो कि क्या मैं जो नेटवर्क के साथ कम्युनिकेशन करता हूँ वो डिफरेंट नेटवर्क से है या सेम नेटवर्क से है?
हाँ क्लियर है। डिफरेंट नेटवर्क है ना।
तो मुझे गेटवे चाहिए होगा, है ना? तो गेटवे मैं कौन सी कॉन्फ़िगर, अब मेरे पास राउटर की गेटवे क्या है बेसिकली, राउटर का आईपी एड्रेस।
ये हाँ।
गेटवे क्या है? राउटर का आईपी एड्रेस।
आईपी एड्रेस।
तो अब इस राउटर के ऊपर कितने आईपी एड्रेसेस हैं? दो, 10.1 है और 10.1 है।
दो।
तो मैं इसके ऊपर ये वाला आईपी एड्रेस दूंगा या ये वाला दूंगा? तो हमेशा गेटवे के अंदर जो आईपी एड्रेस डालते हैं वो भी सेम सबनेट का ही होना चाहिए। तो राउटर के पास कौन सा कनेक्टेड है? ये वाला इस इंटरफेस का है ना।
यस।
तो मेरे इस नेटवर्क के अंदर ये मेरी आईपी हुई <clears throat> और मेरे इस नेटवर्क के अंदर जो राउटर है उसकी आईपी एड्रेस क्या है? ये हुई। तो मुझे इसके ऊपर आईपी एड्रेस देना, तो ये वाला आईपी एड्रेस मुझे इसके अंदर डालना पड़ेगा। समझ में आया? मैं 20.1 नहीं डाल सकता क्योंकि 20.1 इस नेटवर्क का गेटवे होगा, 10.1 इस नेटवर्क का गेटवे होगा।
Yes.
तो जो मेरा एक सबनेट होता है उस सबनेट के अंदर जो राउटर की आईपी होती है वो मेरे को अपने डिफॉल्ट गेटवे में पीसी के डालना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि एक राउटर के पास चार इंटरफेसेस हैं और मैं इंटरफेस 1 है, इंटरफेस 2 है, इंटरफेस 3 है, इंटरफेस 4 है। तो इंटरफेस 4 का जो नेटवर्क होगा वो गेटवे होगा उनके लिए जो यहाँ पे जो पीसीज होंगे। यहाँ पे जो नेटवर्क 1 के ऊपर जितने पीसीज होंगे वो नेटवर्क 1 के गेटवे को यूज करेंगे, ना कि 4 को। समझ में आया ये चीज? कभी भी ऐसा नहीं करना कि आपका पीसी इस नेटवर्क पे है और आपने गेटवे इसका यूज किया, कभी भी कम्युनिकेशन नहीं करेगा। समझ में आया ये चीज?
Yes sir.
Okay, now अब मैं देखो मैं क्या करूंगा कि मैं ये चेक करूंगा कि मेरे इसके ऊपर कोई गेटवे कॉन्फ़िगर्ड है या नहीं है। तो मैं यहाँ पे आऊंगा, कमांड प्रॉम्प्ट पे जाऊंगा, तो कमांड वही टाइप करूंगा आईपी कॉन्फ़िग। तो देखो आईपी कॉन्फ़िग टाइप किया तो मेरे पास यहाँ पे कुछ डिटेल्स निकल के आई हैं। आईपी एड्रेस का डिटेल निकल के आया, 10.10 कॉन्फ़िगर्ड है, यस ओके है मेरा, ये 10.10 कॉन्फ़िगर्ड है। सबनेट मास्क भी कॉन्फ़िगर्ड है विच इज 255 2552, यह भी ओके है। डिफॉल्ट गेटवे क्या दिखा रहा है? 0.0.0.0, मतलब डिफॉल्ट गेटवे मैंने अभी तक कॉन्फ़िगर्ड नहीं किया है। तो मुझे यहाँ पे क्या डालना होगा? 10.1 वाली आईपी, और यहां पे भी डालना पड़ेगा, और जो मेरा दूसरे एंड पे पीसी है उसमें भी तो डिफॉल्ट गेटवे डालना पड़ेगा ना, क्योंकि ये भी पिंग करेगा इसको, ये भी तो पिंग करेगा इसको, तो इन दोनों को ही गेटवे डालना पड़ेगा।
One यस.
इस वाले नेटवर्क के लिए ये गेटवे होगा, इस वाले नेटवर्क के लिए ये गेटवे होगा। क्लियर है?
यस.
ओके, डाउट कोई चीज ऊपर से तो नहीं जा रही है?
No sir.
Okay, कोई चीज समझ में नहीं आए तो रिक्वेस्ट है कि जरूर पूछ लेना, ठीक है। नाउ अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे आईपी कॉन्फ़िगरेशन पे जाऊंगा और यहाँ पे डिफॉल्ट गेटवे दूंगा 192.168.10.1, और ऐसे ही मैं इसके ऊपर भी दूंगा।
Yes.
सॉरी, यहाँ से क्रॉस करो, आईपी एड्रेस पे जाओ, देखो डिफॉल्ट गेटवे 0.0.0 है, इसको रिमूव करो, 192.168.20.1। अब मैंने डिफॉल्ट गेटवे डाल दिया है, मैं कमांड प्रॉम्प्ट पे जाके भी आपको चेक करा सकता हूँ आईपी कॉन्फ़िग। तो अब देख सकते हो कि पहले डिफॉल्ट गेटवे मेरा सेट नहीं होके आ रहा था, लेकिन अब मेरा डिफॉल्ट गेटवे सेट होके आ रहा है, आ रहा है 10.1। तो अब देखो कम्युनिकेशन पॉसिबल है। Ping 192.168.20.1, sorry not 20.1, 20.10। अब मेरा रिप्लाई हो रहा है, पहले नहीं हो रहा था। क्लियर है ऑप्शन ये वाला?
Yes.
तो मेरे को जस्ट ये आपको बस मुझको अभी हम इसको और डिटेल में बाद में जाएंगे, जस्ट मेरे को आपको एक बेसिक राउटर का फंक्शन दिखाना था।
Yes.
तो राउटर का बेसिकली यूज क्या पर्पस है कि दो डिफरेंट नेटवर्क के बीच में कम्युनिकेशन कराना। ये चीज हमने देख लिया था, क्योंकि मेरे पास अगर दो डिफरेंट नेटवर्क है विदाउट राउटर मैं कम्युनिकेशन नहीं करा सकता। ये चीज क्लियर हुई जो बेसिक फंक्शन हमने देखा था।
Yes.
नाउ अब हमने क्या किया राउटर के ऊपर, अब हम वापस राउटर के ऊपर आते हैं, ठीक है। सो, कल हमने देखा था कि हमने राउटर के ऊपर कुछ आईपी एड्रेस, कुछ सारी चीजें हमने कॉन्फ़िगर किया था, और हमने अभी यहाँ पे भी देखा कि यस कॉन्फ़िगर्ड वगैरह है यहाँ पे। तो <clears throat> do show IP interface brief, ठीक है, ये आईपी एड्रेस शो कर रहा है, और मैंने अभी इसके ऊपर कोई इनेबल पासवर्ड वगैरह दिया नहीं है। तो फिलहाल मैं क्या कर रहा हूं, मैं इस वाले को साइड कर देता हूं। अब हम दोबारा से एक सिंगल राउटर लेते हैं और इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन फिर से थोड़ा सा क्विकली कर लेते हैं, और जो हम लोग, जो कल हम लोग काम करते हैं उसी को देखते हैं फिर से। लैपटॉप ले लिया यहाँ से मैंने एक, और मैंने यहाँ से क्या किया, मैंने कंसोल केबल ले लिया और कंसोल केबल से मैंने इसको यहाँ से कंसोल से कनेक्ट किया।
ठीक।
वापस से गए डेस्कटॉप पे एंड then terminal okay कर दिया। ये मेरे पास राउटर का एक्सेस आ गया, ठीक है। अभी मैं सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, इनेबल पे गया, कॉन्फ़िगर मोड पे गया, होस्ट नेम चेंज किया आर वन, ठीक है, और do show IP interface brief command से मैंने इंटरफेसेस देख ली। इसमें टोटल तीन इंटरफेसेस हैं, gig zero by zero, zero by one. मैं जीरो बाय जीरो के ऊपर आईपी एड्रेस दूंगा सिर्फ, ठीक है। तो मैं config interface gig zero by zero पे चला गया और आईपी एड्रेस दे दिया one ninety two one sixty eight ten dot one two double five two double five dot two double five.
डॉट ज़ीरो और कमांड दे दिया मैंने नो शट कमांड और उसके बाद मैंने क्या कह दिया? Do show IP interface brief करूँगा तो मेरे पास आईपी एड्रेस दिखा रहा है यहाँ पे, है ना? ये चीज़ समझ में आई? फिर हमने कल क्या किया था? इनेबल के ऊपर पासवर्ड लगाया था हमने। इनेबल पासवर्ड मैंने इनेबल पासवर्ड रख दिया मैंने इनेबल ही रख दिया, ठीक है? इनेबल का पासवर्ड मैंने इनेबल ही टाइप कर दिया, ठीक है?
हम्म।
और मैंने देखा था कि कंसोल के ऊपर भी हम पासवर्ड लगा सकते थे, ठीक है?
पासवर्ड
तो कंसोल के ऊपर पासवर्ड लगाने के लिए हम क्या करते थे? लाइन कीवर्ड यूज़ करते थे, फिर हम लोग कंसोल लिख के ज़ीरो टाइप करते थे और यहाँ पे हमने दे दिया पासवर्ड, और पासवर्ड क्या दिया था?
password.
वन टू थ्री दे दिया हमने मान के चलो, ठीक है? एंटर किया और डू राइट कर दिया और एग्जिट कर दिया, एग्जिट कर दिया और यहाँ से एग्जिट कर दिया। अब मैं जैसे ही लॉगिन करूँगा, मेरे से इसने मांगा नहीं, ठीक है? क्यों नहीं मांगा? क्योंकि मैंने यहाँ पे देखो पासवर्ड तो सेट कर दिया यहाँ पे, लेकिन मैंने कीवर्ड डालना भूल गया, लॉगिन वाला कमांड नहीं डाला।
User name
लॉगिन का मतलब है कि देखो लॉगिन दो कमांड दिए थे हमने। यहाँ पे मैं एक चीज तुमको क्लियर करूँगा। कल हमने देखा था कि हमने एक तो पासवर्ड दे रहे थे हम लोग और एक हम लोग दे रहे थे user name and password.
login
दो तरीके से हम लोगों ने कल लॉगिन किया था ना कंसोल के ऊपर, एक तो सिर्फ पासवर्ड डाल के और एक हमने क्या डाला था यूजर नेम एंड पासवर्ड।
yes.
तो अगर मैं चाहता हूँ कि मेरे को कंसोल के ऊपर सिर्फ और सिर्फ क्या मांगे, पासवर्ड मांगे, सिर्फ और सिर्फ क्या मांगे मेरे से, पासवर्ड मांगे, तो मैं कमांड दूँगा सिर्फ और सिर्फ लॉगिन।
password. Password.
ये कमांड देते के साथ ही क्या होगा, <coughs> ये मेरे से क्या मांगेगा, सिर्फ और सिर्फ पासवर्ड। और अगर मैंने दे दिया कमांड लॉगिन लोकल, अगर मैंने ये कमांड दिया है तो मुझसे ही वो क्या पूछेगा, यूजर नेम एंड पासवर्ड, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे इनेबल किया, इनेबल को तो पासवर्ड मांग रहा है, इनेबल टाइप कर दिया। कॉन्फ़िग मोड पे गए, <coughs> यहाँ पे हमने टाइप किया था line console zero and then हमने पासवर्ड दिया था वन टू थ्री, बट यहाँ पे मुझे कमांड और देना पड़ेगा क्या, लॉगिन। एंटर किया। अब देखो मैं जैसे एंटर मारूँगा, अब मेरे से पासवर्ड मांग रहा है नहीं मांग रहा, सिर्फ और क्या मांग रहा है, पासवर्ड ही तो मांग रहा है, कोई यूजर ने मांग रहा है, ये नहीं मांग रहा है। क्यों?
नहीं।
क्योंकि मैंने यहाँ पे कौन सा कीवर्ड यूज किया सिर्फ।
लॉगिन।
तो अगर मैं यहाँ पे लॉगिन के बाद लोकल टाइप कर देता ना, तो मुझसे यहाँ पे पासवर्ड की जगह यूजर नेम माँगता, लेकिन उसके लिए सबसे पहले मुझे क्या बनाना पड़ेगा, user name and password, ठीक है।
हाँ। User name
तो हमने पासवर्ड दिया था वन टू थ्री, एंटर कर दो।
एंटर थ्री को लॉगिन कर लिया हमने, इनेबल किया, इनेबल का पासवर्ड भी था इनेबल, <coughs> ठीक है। और अगर मान के चलो कि मुझे इसके अंदर यूजर नेम पासवर्ड चाहिए तो मैं पहले क्या करूंगा, पहले यूजर नेम बनाऊंगा। एडमिन कहां पे बनाऊंगा, कॉन्फ़िगर्ड मोड पे आके, ठीक है। User name admin password admin, user name भी एडमिन है और पासवर्ड भी एडमिन है, ठीक है। और उसके बाद मैं Line console
Yes. Login.
Zero, console zero पहले, उसके बाद लॉगिन लोकल, ये टाइप करना पड़ेगा।
Yes.
जैसे मैं ये लॉगिन लोकल के मान टाइप कर दूंगा, मेरे से एग्जिट करते ही क्या पूछेगा, यूजर नेम।
User name.
तो ये चीज क्लियर हुई कि अगर मैं सिर्फ और सिर्फ पासवर्ड कमांड देता हूं, सिर्फ अगर मैं लॉगिन कमांड देता हूं, सॉरी नॉट पासवर्ड, अगर मैं लॉगिन कीवर्ड देता हूं तो मेरे से क्या पूछेगा, सिर्फ और सिर्फ पासवर्ड। अगर मैं लॉगिन लोकल कीवर्ड देता हूं तो मुझसे क्या पूछेगा,
Password. User name and password.
ठीक है। तो बेसिकली प्रोटेक्शन जो होती है हमेशा रियल टाइम पे ये वाला होता है, ये भी यूज नहीं होता रियल टाइम पे, कभी भी पासवर्ड नहीं होता है, हमेशा यूजर नेम एंड पासवर्ड होता है। इसका क्या नुकसान है वो मैं अभी आपको बाद में बताऊंगा कि क्यों हम लोग पासवर्ड से ही ऑथेंटिकेशन नहीं करा रहे। यहाँ पे दो तरीके से ऑथेंटिकेशन हो रही है, सिर्फ और सिर्फ पासवर्ड से और दूसरा यूजर नेम एंड पासवर्ड से। लेकिन रियल टाइम पे कभी भी हम पासवर्ड से ऑथेंटिकेशन नहीं कराते हैं, सिर्फ और सिर्फ किससे कराते हैं, यूजर नेम एंड पासवर्ड से। इसके पीछे भी एक रीजन है, वो मैं आगे बताऊंगा, ठीक है, कि क्यों हम लोग यूजर, जब हम लोग telnet और एसएसएच पढ़ेंगे ना, तब हम लोगों को एक्चुअल में पता लगेगा कि, कि why we are using here user name and password not password only. So इसको हम लोग इन फ्यूचर देखेंगे जब हम लोग telnet और एसएसएच के थ्रू हम लोग, अ, या कॉन्फ़िगरेशन हम सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ क्वेरी हो इस रिगार्डिंग तुम्हारे को login and login local login में?
No.
ओके, सो अब मैंने क्या किया, <clears throat> यहाँ पे यूजर नेम पासवर्ड दे दिया, आपने देखा, ठीक है। नाउ अब मुझे यहाँ पे मेरा पहला टास्क कि मुझे क्या करना है कि मुझे जो पासवर्ड मैंने लगाया है, चलो उसको हम बाद में रिमूव करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं क्या करूंगा कि मैंने यहाँ पे क्या बनाया है, एक यूजर नेम एंड पासवर्ड बनाया ना मैंने, यूजर नेम एडमिन और यूजर नेम पासवर्ड। तो मैं एक काम करता हूं कि मैं जो user name admin and password admin, और मैंने क्या किया यहाँ से एग्जिट कर दिया, ठीक है, सॉरी नॉट एग्जिट करना, मुझे एग्जिट नहीं करना था यहाँ पे एडमिन।
Yes.
मैं एक टास्क लेता हूं आपके सामने, क्या टास्क लेता हूं, मान के चलो कि मेरे पास नेटवर्क में दो यूजर है, एक है L1 यूजर, एक है मेरा L2 यूजर, ठीक है, और एक L3 भी ले लेते हैं हम लोग, L3 यूजर, ठीक है। L U, L1 यूजर का नाम है, उम, यूजर वन, ये यूजर वन है, एल टू है मेरा यूजर टू, थोड़ा सा आइडिया भी हो जाएगा, एल थ्री है तो यूजर थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे पास तीन यूजर बनाएंगे हम लोग, user one, user two and user three. ये मेरा क्या होगा, यूजर नेम होगा, ठीक है। और इसका पासवर्ड वन टू थ्री ही रख लेते हैं, पासवर्ड हमने वन टू थ्री ही रख लेते हैं, इसका भी पासवर्ड वन टू थ्री ही रख लेते हैं, ठीक है। या पासवर्ड भी हम यूजर थ्री ही रख लेते हैं, है ना। मैं अभी आपको क्या बता रहा हूँ यहाँ पे, मैं एक चीज बता रहा हूँ, एक चीज समझने की कोशिश करना, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि रियल टाइम पे आपको कभी इस तरह की प्रॉब्लम ना आए, ठीक है।
Yes.
ये क्या है मेरा एल वन यूजर, ठीक है। ये मेरे क्या है, एल वन यूजर्स हैं, L one, L two and L three. उसके बाद ये है मेरा यूजर नेम, यूजर नेम, और यूजर नेम का user name user one, user one ही है, ठीक है। यूजर टू का यूजर टू ही है एंड यूजर थ्री का यूजर थ्री ही है, ठीक है। चलो पासवर्ड हम सिंपल रख लेते हैं ताकि पासवर्ड हमको ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड ना हो। ये यूजर वन है, ये यूजर टू है एंड then user three है, ठीक है। ये यूजर के नेम हो गए। और पासवर्ड हम लोग जो रखेंगे बेसिकली वो रखेंगे हम पासवर्ड। तो पासवर्ड हमारा रहेगा वन टू थ्री सबके लिए, इसके लिए भी वन टू थ्री और इसके लिए भी वन टू थ्री, ठीक है। हम लोग ये रखेंगे। और उसके बाद <clears throat> मैं आपको एक चीज दिखाऊंगा यहाँ पे, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैं मान के चलो एक एडमिन यूजर भी है, एडमिन, ठीक है। और यहाँ पे यूजर नेम एडमिन दे दिया एंड पासवर्ड इसका भी वन टू थ्री ही रख लेते हैं, ठीक है। सो, मेरे नेटवर्क के ऊपर एक एडमिन है, मान के चलो आप क्या हो, एक एडमिन हो, मतलब आप एक मैनेजर ही हो एक तरह से, ठीक है। एडमिन क्या है मेरा, मैनेजर है, ठीक है। एडमिन क्या है मेरा, मैनेजर है।
Manager.
अब मैनेजर ने, मैनेजर का काम क्या है, यूजर आईडी को क्रिएट करना, पासवर्ड को क्रिएट करना, राइट, क्योंकि मैनेजर ही बनाएगा अपने जो।
Yes.
अब हमारे कंपनी के अंदर तीन यूजर हायर हुए, L one, L two and L three, ठीक है। तो अब मैंने क्या किया, एडमिन गया, मतलब मैं हूं एडमिन हूं, तो एडमिन ने क्या किया, एडमिन ने क्या किया, कॉन्फ़िगर मोड पे जाके तीन यूजर बनाए, user name, user one, password वन टू थ्री, ठीक है। फिर से बनाया यूजर नेम यूजर टू के नाम से, पासवर्ड वन टू थ्री। फिर से बनाया उसने यूजर नेम यूजर थ्री के नाम से एंड पासवर्ड वन टू थ्री। ये चीज समझ में आया? मैंने तीन यूजर, तीन यूजर बनाए मैंने, user one, user two and user three के नाम से, ठीक है।
Yes sir.
ये मेरे एडमिन ने बनाया, ठीक है। अब एडमिन ने क्या किया कि जो ये एल वन वाला यूजर था उसने कहा कि भाई ये तुम्हारा यूजर नेम पासवर्ड है। एल वन के यूजर को बोला भाई ये तुम्हारा यूजर नेम है, तुम्हारा पासवर्ड है। एल टू वाले के पास गया, उसने बोला ये तुम्हारा यूजर नेम, ये तुम्हारा पासवर्ड है। और एल थ्री के पास भी, मतलब इस वाले पे गया, इसको भी बोला ये तुम्हारा यूजर नेम पासवर्ड है। अब एक तरह से देखा जाए तो यूजर नेम एंड पासवर्ड होना चाहिए कॉन्फिडेंशियल होना चाहिए ना। अगर मान के चलो कि तुम्हारा यूजर नेम पासवर्ड अगर मुझे पता लग गया तो मैं क्या करूंगा कि मैं तुम्हारे यूजर नेम और पासवर्ड से लॉगिन करूंगा और कुछ गलत गलत कमांड मार दूंगा। उसके में बाद में जब वो चीज ट्रैक होगा किसने इसके ऊपर कॉन्फ़िगरेशन किया था, तो नाम किसका आएगा? आपका। फंसेगा कौन?
आपका
आप। दूसरा बंदा तो मजा लेके चला गया। तो कभी भी आ, तो ये प्रॉब्लम है, ये क्या है कि प्रॉब्लम है।
yes.
तो अभी हम बात करते हैं उस प्रॉब्लम के पहले कि हम मान के चलो मैंने क्या किया, यूजर बनाया और यूजर को हमने दे दिया भाई तुम्हारा ये लॉगिन पासवर्ड है, ये तुम्हारा है, ये तुम्हारा है, ठीक है। अब तुमने क्या किया कि बंदा, अब जैसे मेरी शिफ्ट थी, मैं शिफ्ट में आया और मैं अपनी शिफ्ट में आया, मैंने अपनी शिफ्ट में आया और अपनी शिफ्ट में लॉगिन कर रहा हूं मैं, मैंने दिया यूजर वन, ठीक है, यूजर वन आया अपनी शिफ्ट में, यूजर वन से उसने लॉगिन किया, उसके ऊपर पासवर्ड वन टू थ्री हो गया लॉगिन,
Yes.
हो गया लॉगिन, और इनेबल किया, इनेबल पासवर्ड, ये लॉगिन कर गया मैं। अब क्या हुआ कि मेरे पास एक कमांड होती है, ये वाला कमांड शो रनिंग कॉन्फ़िगरेशन। तो हमारे जो राउटर है या स्विच है, कोई भी है, राउटर हो, स्विच हो या FIREWALL हो, ये जितने भी डिवाइसेस हैं इनके ऊपर एक कमांड चलाओगे ना शो रनिंग कॉन्फ़िग, तो इससे क्या होगा, इससे आपके राउटर के ऊपर जितनी भी कॉन्फ़िगरेशन है, जो भी आपने किया है, वो सारा का सारा आपको शो कर देगा। जैसे आपने पासवर्ड क्या, इनेबल का पासवर्ड क्या सेट किया है, यूजर नेम क्या बनाया है, पासवर्ड यूजर नेम के क्या रखे हैं, आपने कौन से इंटरफेस पे क्या आईपी एड्रेस दिया, यानी एवरीथिंग जो भी राउटर के ऊपर आप कॉन्फ़िगर करते हो। आई एम सॉरी, आप एक बार म्यूट कर लोगे प्लीज। नाउ अब मैं क्या कर रहा हूं, यहां पे यूजर वन ने लॉगिन किया, यूजर वन ने यहां पे लॉगिन किया और इसने कमांड दे दिया शो रनिंग कॉन्फ़िग। क्या कमांड दे दिया? शो रनिंग कॉन्फ़िग। और जैसे मैं कमांड करके एंटर मारूंगा तो देखो ये सारी कमांड, मैंने ये कमांड कहां यूज किया है, यहां किया है, ये सारी कॉन्फ़िगरेशन आ रही है, ठीक है।
जितनी भी कॉन्फ़िगरेशन हमारी सेट है। तो सबसे पहले देखते हैं हमने पासवर्ड सेट किया था, इनेबल पासवर्ड इनेबल दिखा रहा है यहाँ पे। होस्ट नेम हमने क्या रखा हुआ है, आर वन, ये कमांड हमने चलाया था होस्ट नेम आर वन, तो ये कॉन्फ़िगरेशन सेव है। इनेबल पासवर्ड इनेबल है, यानी इनेबल का पासवर्ड क्या है, इनेबल मैं ये देख सकता हूँ, और क्या देख सकता हूँ, मतलब सारी कॉन्फ़िगरेशन। देखो यहाँ पे यूजर नेम एक एडमिन बना हुआ है, पासवर्ड उसका एडमिन है, यूजर नेम क्या है, एक यूजर वन है, पासवर्ड क्या है उसका वन टू थ्री है, यूजर नेम क्या है यूजर टू, पासवर्ड वन टू थ्री, यानी सारी कॉन्फ़िगरेशन मैं देख पा रहा हूँ, सारी कॉन्फ़िगरेशन। देखो इंटरफेस के ऊपर आईपी एड्रेस भी दिखाएगा यहाँ से। देखो <clears throat> मेरे पास टोटल तीन इंटरफेस है, gig zero by zero, zero by one, zero by two, इसके ऊपर ये आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर्ड है, ठीक है, इसमें कोई कॉन्फ़िगर्ड अभी एड्रेस नहीं है। तो आप शो रनिंग कॉन्फ़िगरेशन कमांड से आप राउटर की सारी कमांड चेक कर सकते हो। अब यहाँ पे एक दिक्कत क्या है, दिक्कत यह है कि यूजर वन ने क्या किया, शो रनिंग कॉन्फ़िगरेशन किया, और शो रनिंग कॉन्फ़िगरेशन करते उसके सामने राउटर की सारी कॉन्फ़िगरेशन आ गई। अब वो देखेगा कि भाई एडमिन का पासवर्ड भी उसको पता लग जाएगा, यूजर नेम एडमिन है, पासवर्ड क्या है एडमिन, इसने इसको देख लिया। अब बंदा क्या करेगा, ये यूजर वन अपनी आईडी से लॉग इन करे, लॉग ऑफ करेगा और यूजर नेम डालेगा एडमिन, पासवर्ड डालेगा एडमिन। कैसे पता लगा उसको, शो रनिंग कॉन्फ़िगरेशन उसने देख लिया। अब उसने क्या किया, एडमिन की आईडी से लॉगिन कर लिया है। अब मान के चलो वो इनेबल पे गया, इनेबल पे कर दिया, कॉन्फ़िग मोड पे गया, इंटरफेस गीगाबिट जीरो बाई जीरो पे चला गया और इसने नो आईपी एड्रेस कमांड दे दिया और डू राइट करके बाहर आ गया। और अपना अब क्या हुआ कि एडमिन की आईडी से लॉगिन करके उसने क्या किया, इस आईपी एड्रेस को हटा दिया। अब देखो मैं शो आईपी इंटरफेस करूंगा ना, अगर मैं यूजर किसी भी आईडी से लॉगिन कर लूं, अगर मैं enable enable show IP interface brief करूंगा तो देखो आईपी एड्रेस हट, हट गया। क्यों हट गया? क्योंकि अब हटा दिया, किसने हटाया, एडमिन ने। एक्चुअल में देखा जाए तो हटाया तो यूजर वन ने है, लेकिन कौन सी आईडी से हटाया उसने, एडमिन के। यही किया ना मैंने। तो अब यहाँ पे एक नुकसान है कि नहीं है कि मान के चलो चलो एडमिन का ना करके वो यूजर टू से लॉगिन करता और यूजर टू का भी यहाँ पे पासवर्ड उसको दिख ही रहा था।
Yes.
देखो यहाँ पे यूजर टू का पासवर्ड क्या है, वन टू थ्री। वो कहेगा कभी मैं इस आईडी से लॉगिन करूंगा और कुछ कम, कुछ गलत कंफ्यूजन कर दूंगा, बाद में जब लॉग्स चेक होंगे तो फंसेगा कौन, यूजर टू। तो मेरे लिए यहाँ पे जो ये पासवर्ड है ये क्या है, एक प्लेन टेक्स्ट में है कि मैं किसी का भी यूजर नेम तो देख सकता हूं, साथ साथ क्या देख सकता हूं, उनके पासवर्ड।
Password.
तो मेरे लिए यहाँ पे क्या है, मेरी एक सिक्योरिटी ब्रीच चाहिए कि कोई भी बंदा किसी का भी यूजर नेम तो देख सकता है, साथ साथ उसका पासवर्ड भी देख सकता है। इससे होगा क्या, वो अपनी आईडी के बजाय दूसरे की आईडी से लॉगिन करेगा और कुछ भी कर सकता है। तो वहां पे हमारा किसी एक, मतलब जिस बंदे ने गलत किया उसको तो हम कभी ट्रैक ही नहीं कर पाएंगे। हम तो यूजर टू को पकड़ लेंगे, भाई तूने क्यों किया, वो कहेगा भाई मैं तो शिफ्ट में ही नहीं था।
भाई अब तुम किसको बोलोगे? तो ये चीज कभी भी रियल टाइम पे ऐसा नहीं होता है, हमेशा पासवर्ड आपके क्या होंगे, सिक्योर होंगे, इनक्रिप्ट होंगे। <clears throat> तो क्या होता है कि हमारे पास दो तरह के पासवर्ड हम लोग करते हैं। पहला होता है प्लेन टेक्स्ट और दूसरा होता है इनक्रिप्टेड। तो अभी जो हमारा टेक्स्ट है वो, अभी अभी जो हमारा पासवर्ड है कौन से फॉर्मेट में है, प्लेन टेक्स्ट में। इसको हमें क्या करना होगा, इनक्रिप्ट करना होगा, ताकि कोई अगर शो रनिंग कमांड कमांड चलाए भी तो उसको ये पासवर्ड ना दिखे। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहां पे मैं पासवर्ड को क्या करूंगा, इनक्रिप्ट करूंगा। कैसे करूंगा देखो, सबसे पहले मैं अपने एडमिन से ही लॉगिन करूंगा क्योंकि मैं एडमिन हूं। इनेबल पे गया, इनेबल पासवर्ड दे दिया। यहां तक समझ में आया ना? पहले बताओ ये चीज कोई ऊपर से तो कोई चीज चलेगी नहीं ना तुम्हारे, क्लियर है?
नहीं नहीं।
ओके। अब मेरा काम क्या है कि पासवर्ड को इंक्रिप्ट करना।
हाँ clear.
अगर मैं शो रन कमांड चलाऊंगा तो देखो पासवर्ड अभी भी मुझे प्लेन टेक्स्ट में शो कर रहे हैं, एडमिन का पासवर्ड एडमिन। तो अभी मैं आपको एक चीज दिखाता हूं पासवर्ड को इंक्रिप्ट करने से पहले। शो रनिंग, मैंने शो रनिंग कमांड चलाया, इसके ऊपर एक कमांड चली हुई है, ये देखो ये वाली, क्या लिखा हुआ है पढ़ो उसको। <clears throat>
No service password encryption
encryption basically क्या है, एक कमांड होती है सर्विस पासवर्ड इंक्रिप्शन। ये क्या है, कमांड है।
command.
मेरे पास एक कमांड होता है, सॉरी मेरे पास एक कमांड है विच इज सर्विस पासवर्ड क्या, इंक्रिप्शन।
Service encryption.
लेकिन ये क्या है अभी, नो है ना। अगर मैं रनिंग, हाँ रनिंग कॉन्फ़िगरेशन के अंदर ये भी कमांड क्या दिखा रहा है, इसके आगे क्या दिखा रहा है, नो दिखा रहा है।
No है। नो।
नो का मतलब ये अभी पासवर्ड की जो इंक्रिप्शन प्रोटेक्शन है उसको उसने क्या किया, नो किया हुआ है, इसीलिए मेरा ये पासवर्ड जो है इनक्रिप्ट फॉर्मेट में नहीं है।
नो क्या
तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक कमांड टाइप करूंगा कॉन्फ़िगर मोड पे जाके, मैं जाऊंगा कॉन्फ़िगर मोड पे, कॉन्फ टी करूंगा, एंटर मारूंगा और यहाँ पे टाइप करूंगा सर्विस पासवर्ड
encrypt. ठीक।
इंक्रिप्शन, ये कमांड टाइप करूंगा। नो वाली कीवर्ड को हटा के सिर्फ ये वाला कमांड टाइप करूंगा। जैसे मैं ये कमांड टाइप करूंगा ना, तो मेरे जो पासवर्ड हैं, चाहे वो इनेबल के पासवर्ड है, तो मैं दिखाता हूं इनेबल का पासवर्ड भी वो इनेबल में प्लेन में दिखा रहा है। देखो शो रनिंग कॉन्फ़िगरेशन किया मैंने, तो आप देखो इनेबल का पासवर्ड भी दिखा रहा है ना इनेबल,
यस।
और यूजर नेम के पासवर्ड भी प्लेन टेक्स्ट में शो कर रहा है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे कॉन्फ़िग मोड पे जाके यहाँ पे कमांड टाइप करूंगा सर्विस इनक्रिप्ट पासवर्ड इंक्रिप्शन, मैं ये कमांड टाइप करूंगा।
यस।
ये कमांड टाइप करके मैं एंटर करूंगा और उसके बाद पहले देख रहे हो कि आपको सारे पासवर्ड प्लेन टेक्स्ट में दिखा रहा है, लेकिन अब मैं अगर शो रनिंग कॉन्फ़िगरेशन करूंगा डू कमांड चलाना पड़ेगा, मैंने आपको बताया था यहाँ पे, क्योंकि मैंने यहाँ पे कॉन्फ़िग मोड पे हूँ और शो रनिंग कमांड डायरेक्टली नहीं चलती है कभी भी कॉन्फ़िगरेशन मोड पे, तो मुझे कीवर्ड क्या लगाना पड़ेगा, डू, ठीक है, एंटर करूंगा। तो अब देखो इनेबल का पासवर्ड क्या दिखा रहा है अब इनक्रिप्ट में, पहले इनेबल लिखा हुआ था, अब क्या होगा, इसने कन्वर्ट कर दिया इनक्रिप्ट फॉर्मेट में, ये कोडिंग में आ गया, जीरो नंबर्स में आ गया ये। अब नीचे चलते हैं, अब देखो एडमिन का पासवर्ड पहले क्या था, एडमिन था ना, देखो उसने एडमिन की जगह उसको कुछ और दिखा रहा है।
Yes.
पासवर्ड अभी भी एडमिन ही है, लेकिन इसने क्या किया, उसको इनक्रिप्ट कर दिया और कन्वर्ट कर दिया। बेसिकली इंक्रिप्शन क्या है मैं आपको बता दूं कि हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया है, इंक्रिप्शन परफॉर्म किया है। क्या परफॉर्म किया है, इंक्रिप्शन। तो इंक्रिप्शन का मतलब क्या है, इंक्रिप्शन एक काइंड ऑफ प्रोसेस है जो कि आपके प्लेन टेक्स्ट को कन्वर्ट कर देता है नॉन रीडेबल फॉर्मेट में, इनक्रिप्ट फॉर्मेट में। मतलब प्लेन टेक्स्ट में क्या कर सकते हो आप, रीड कर सकते हो इजीली, लेकिन इनक्रिप्ट, इंक्रिप्शन फॉर्मेट में करने के बाद उसको क्या करेगा, नॉन रीडेबल फॉर्मेट में बना देगा, जिसको आप इजीली रीड नहीं कर सकते। तो इंक्रिप्शन क्या है, दस काइंड ऑफ प्रोसेस जो कि आपके प्लेन टेक्स्ट को कन्वर्ट कर देता है कोडिंग्स में। क्लियर है? तो प्लेन टेक्स्ट होता है, एक होता है सिफर टेक्स्ट। तो सिफर टेक्स्ट की, ये हमारा सिफर टेक्स्ट है एक तरह से, this is kind of cipher text. Plain text पहले क्या था, वन टू थ्री था, एडमिन था, वो मेरा प्लेन टेक्स्ट था जो मैं इजीली रीड कर पा रहा था। लेकिन अब इसने कौन से कन्वर्ट में, कौन से फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दिया है, सिफर में, ताकि मैं उसको इजीली रीड ना कर सकूं। तो अब आप देखो कि अगर मैं लॉगिन हूं, अगर मैं किससे लॉगिन करता हूं, यूजर वन से करता हूं, वन टू थ्री, और इसने कमांड दिया शो रन, तो उसको किसी भी यूजर का पासवर्ड उसको पता नहीं लगेगा। आप सोच रहे हो कि, कि यूजर टू दू और पासवर्ड ये दू चल जाएगा, नहीं चलेगा। लॉगिन करके देख लेना, ये पासवर्ड एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, पासवर्ड वन टू थ्री ही है। लेकिन आप एक चीज देख सकते हो, यहाँ पे पासवर्ड क्या हो गया, इनक्रिप्ट हो गया। ये चीज क्लियर हुई कि कैसे मैंने पासवर्ड को इनक्रिप्ट किया, with the help of config mode पे जाके service encryption, service password encryption, ठीक है। Just minute hold on please.
Yes.
हाँ हेलो,
हेलो.
हाँ तो इंक्रिप्शन पासवर्ड का मतलब समझ में आ गया आपको कैसे हम लोग पासवर्ड को इंक्रिप्ट करते हैं।
Yes.
लेकिन मैं आपको यहाँ पे एक कमांड और दिखाता हूँ, डू शो रन फिर से करते हैं हम लोग। तो मैं अगर बात करूं कि क्या इस पासवर्ड को ब्रेक किया जा सकता है, ये पासवर्ड का टाइप क्या आ रहा है, देखो क्या टाइप आ रहा है, पासवर्ड सेवन।
Sir.
ये पासवर्ड आपका इजीली क्रैकेबल है ऑनलाइन। अब मान के चलो मुझे एडमिन का पासवर्ड देखना है, ठीक है, मैंने, मैं कौन सी आईडी से लॉगिन हूँ, अभी यूजर वन के आईडी से लॉगिन हूँ। तो यहाँ पे जो मैंने पासवर्ड सेट किया विच इज पासवर्ड सेवन, मैंने जो कमांड टाइप किया इंक्रिप्शन पासवर्ड, जो सर्विस इंक्रिप्शन पासवर्ड मैंने यूज किया, सर्विस, सर्विस पासवर्ड इंक्रिप्शन, उसने क्या किया, इस प्लेन टेक्स्ट को पासवर्ड सेवन के अंदर कन्वर्ट कर दिया। मतलब पासवर्ड सेवन एक आपका इंक्रिप्शन प्रोसेस है, ठीक है, मोड है। तो उसने पासवर्ड का जो टाइप है वो कौन सा यूज किया उसने, सेवन, जिससे उसने उसको कन्वर्ट कर दिया एक, एक डिफरेंट फॉर्मेट के अंदर।
सेवन।
लेकिन इस पासवर्ड को मैं ब्रेक कर सकता हूं, कैसे, देखो गूगल पे जाओ और यहां पे टाइप करो पासवर्ड सेवन डिक्रिप्ट। इनक्रिप्ट का मतलब डुप्लीकेट होता है, ठीक है। मैं इस पे चला गया, ये पहले वाले लिंक पे चला, किसी पे भी जाओ, ये कह रहा है कि यहाँ पे अपना पासवर्ड जो सेवन है वो एंटर करो। तो वापस से हम लोग चलते हैं अपने इसके ऊपर और इसको मैंने क्या किया, यहाँ से कॉपी कर लिया। ये एडमिन के पासवर्ड की बात कर रहा हूं मैं, मैंने इस वाले को सेवन को छोड़ के यहां से मैंने क्या किया, इसको कॉपी कर लिया और कॉपी करके मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा और इसको मैं करूंगा क्रैक पासवर्ड। आगे मेरे पास पासवर्ड आया नहीं आया, यही पासवर्ड था, एडमिन था ना।
हम्म, आया।
तो अगर मैं इस वाले को करूंगा यूजर थ्री का, मैं यूजर वन से लॉगिन हूं बट मैं यूजर थ्री का पासवर्ड देखना चाहता हूं, कॉपी किया पासवर्ड को और यहाँ पे मैंने इसको पेस्ट कर दिया और क्रैक किया।
यस।
क्या पासवर्ड था,
वन टू थ्री.
देख रहे हो कितना इजीली क्रैक कर सकते हैं हम लोग। तो हम लोग हैकिंग भी कर रहे हैं साथ साथ। तो कोई बंदा अगर तुम्हें पासवर्ड सेवन कहीं तुम्हें मिले ना, तो तुम बहुत सारी ऐसे एप्लीकेशन है नेट पे जिसको आप कर सकते हो इजीली।
Yes.
अब तो ये भी तो क्रैकेबल है, तो इसका कोई बेनिफिट हुआ पहले बताओ, एनी बेनिफिट, इसके अंदर कोई बेनिफिट हुआ मेरे को? नहीं हुआ।
नहीं।
तो अब आपको कभी भी ऐसे ये वाला जो कमांड है जो हमने अभी no service service password encryption हमने जो कमांड टाइप किया है सर्विस पासवर्ड इंक्रिप्शन, तो वो कमांड कहीं ना कहीं हमारे के पहले ये था, लेकिन बाद में मतलब इन पास्ट में क्या हुआ था, कई सारे ऐसे हैकर्स थे जिन्होंने इसका तोड़ निकाल दिया। तो ये क्या हुआ, ये मेरा जो पासवर्ड सेवन जो है वो ज्यादा सिक्योर नहीं है। तो मैं सर्विस इंक्रिप्शन जो पासवर्ड इंक्रिप्शन वाला जो कमांड था, तो मैं उससे फुल्ली प्रोटेक्शन नहीं कर पा रहा हूं अपने आप को अभी भी। तो अब मैं क्या करूंगा, इसके लिए मेरे पास अनदर एक और ऑप्शन है, कैसे है वो देखते हैं हम लोग। तो अब मैं क्या करूंगा कि मान के चलो कि मुझे इनेबल का पासवर्ड क्या था मेरे पास, यहां से एग्जिट करते हैं पहले हम लोग, और मैं एडमिन से लॉगिन करता हूं, इनेबल इनेबल। तो मान के चलो कि मैं किसी यूजर को कोई यूजर नेम बना रहा हूं मैं, ठीक है, मैंने बनाया यूजर नेम अमित या जितेंद्र ही बना देते हैं, G I T E N D E R, ये लिखते हो डी आर ए लिखते हो, कई लोग ई आर लिखते हैं, कोई लोग आर ए लिखते हैं। तुम आर ए वाले हो या ई आर वाले हो?
Jitendra are you there?
यही है यही सर।
Okay, यही है जितेंद्रा, ठीक है। मैंने यूजर नेम बनाया जितेंद्रा, और पासवर्ड यहाँ पे मैं कौन सा कीवर्ड यूज करता पहले, पासवर्ड। यहाँ पे मैं पासवर्ड यूज नहीं करूंगा।
पासवर्ड
मैं पासवर्ड अगर यूज करूंगा तो मेरा कौन सा कीवर्ड हो जाएगा, फिर वही मेरी जो है कि यहाँ पे कमांड चल रही होगी सर्विस, एक सेकेंड रुक जाओ, होल्ड कर। मैंने यहाँ पे अभी कमांड चलाया था सर्विस पासवर्ड इंक्रिप्शन, मैं उस कमांड को नो करता हूँ, नो सर्विस पासवर्ड इंक्रिप्शन। मैंने उस कमांड को वापस से क्या कर दिया, नो कर दिया।
पासवर्ड
तो जैसे मैं एंटर मारूंगा, डू शो रन करूंगा, तो मेरे से वापस,
नो कर दिया। पासवर्ड नहीं देखो।
लेकिन इसने पासवर्ड को अभी कन्वर्ट नहीं किया, पासवर्ड कभी कन्वर्ट नहीं होगा वो। पासवर्ड आपने एक बार कन्वर्ट कर दिया तो वो कन्वर्ट होकर ही जाएगा। लेकिन मैंने यहाँ पे नो कन्वर्ट वाला कमांड चला दिया, देखो यहाँ पे नो इंक्रिप्शन पासवर्ड, एक सेकेंड रुको, नो सर्विस पासवर्ड इंक्रिप्शन, ये वाला कमांड मैंने को नो कर दिया, और do write do show run करेंगे तो देखते हैं यहाँ पे कहीं पे अभी क्या है, नो पासवर्ड इंक्रिप्शन आ रहा है, लेकिन अभी भी मेरा पासवर्ड क्या है, इनक्रिप्ट फॉर्मेट में ही है, तो वो हटेगा ही नहीं अभी, ठीक है। एक बार कन्वर्ट कर दिया तो वो कर दिया, अब नहीं करेगा। लेकिन नेक्स्ट टाइम से जब भी हम कोई यूजर नेम बनाएंगे, पासवर्ड बनाएंगे, तो क्या वो उसको रीडेबल फॉर्मेट में बनाएगा नहीं बनाएगा, चेक कर लेते हैं। यूजर नेम मैंने क्या किया, अभी दोबारा बता रहा हूं, मैंने क्या किया, जो मैंने सर्विस पासवर्ड इंक्रिप्शन वाला कमांड था उसको मैंने क्या कर दिया था, वापिस से नो कर दिया था, यही किया था ना मैंने।
नो।
तो अब मैं जो यूजर नेम बनाऊंगा, user name Amit, password Amit, और मैं डू शो रन करता हूं, तो मैं चेक करता हूं कि क्या अभी भी मेरा ये पासवर्ड को इंक्रिप्ट कर रहा होगा, नहीं कर रहा होगा।
यस।
जो उसने पहले कन्वर्ट कर दिया वो तो वो दोबारा नहीं करेगा, लेकिन नेक्स्ट टाइम से whenever are you using any user name password, उसका पासवर्ड फिर से प्लेन टेक्स्ट में आ जाएगा।
नहीं। जो
फिर से मुझे सर्विस नो पासवर्ड वो जो होता है वो हटाना पड़ेगा, लेकिन मेरे को उससे फायदा तो तब भी तो नहीं है, तब भी तो मैं पासवर्ड को ब्रेक कर पा रहा हूं, है ना। तो अब मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पे एक कमांड यूज कर दूंगा, जैसे यूजर नेम मैंने दे दिया रोहित, तो उसके बाद मैं यहाँ पे कमांड क्या टाइप करता, पासवर्ड, बट मैं यहाँ पे पासवर्ड की जगह मैं एक कीवर्ड यूज करूंगा विच इज सीक्रेट. क्या यूज करूंगा, सीक्रेट, और उसके बाद मैं पासवर्ड दूंगा, जैसे वन टू थ्री ही दे दिया मैंने रोहित का पासवर्ड और एंटर कर दिया।
सीक्रेट।
पहले मैंने दिया था पासवर्ड रोहित, सॉरी अमित, अमित दिया था और पासवर्ड अमित टाइप किया था। अब मैंने लिखा यूजर नेम रोहित और पासवर्ड की जगह मैंने कीवर्ड कौन सा यूज किया है, सीक्रेट, और पासवर्ड मैंने वन टू थ्री दिया।
सीक्रेट।
अब देखो डू शो रन करो, तो अब देखो अमित का पासवर्ड और अब देखो इसका पासवर्ड रोहित का, रोहित का पासवर्ड इतना इंक्रिप्ट कर दिया इसने काफी बड़ा। अब ये कौन सा पासवर्ड है, सीक्रेट फाइव। इस पासवर्ड को आप इजीली ब्रेक नहीं कर सकते। ये मेरा काफी मतलब नॉट, इसको तोड़ने से तोड़ सकते हो, इसका भी जुगाड़ है, लेकिन इजीली नहीं है। तो जैसे मैंने कह दिया पासवर्ड फाइव डिक्रिप्ट, <clears throat> यहाँ पे चले गए, <clears throat> मैंने क्या किया, पासवर्ड फाइव को मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया और क्रैक करते हैं। ट्राई कर रहा है लेकिन वो हो नहीं सकता, हो नहीं पा रहा, देख रहे हो, वेट करते हैं, नहीं कर पाया पासवर्ड को। तो आप इस वाले पासवर्ड के साथ जा सकते हो, यानी इस कीवर्ड के साथ। तो नेक्स्ट टाइम से कभी भी रियल टाइम पे हम लोग पासवर्ड यूजर नेम बनाते हैं ना, तो कभी भी हम लोग यूजर नेम
पासवर्ड नहीं लगा।
राजेश, हाँ पासवर्ड कीवर्ड कभी भी यूज नहीं होता, हमेशा कौन सा कीवर्ड यूज होता है, secret and Rajesh.
Secret.
And do show run करोगे तो you know, देखो you can not see the password of the Rohit और राजेश ऑल्सो, ठीक है। तो ये पासवर्ड को करने का तरीका है। अब बात करते हैं हम लोग इनेबल का। अब इनेबल का पासवर्ड जैसे है यहाँ पे, इनेबल का पासवर्ड कौन सा है, सेवन है। तो मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ, इनेबल का पासवर्ड भी ब्रेक कर सकता हूँ।
Seven.
देखो क्योंकि पासवर्ड सेवन जो है इजीली ब्रेकेबल है। पासवर्ड सेवन करते हैं यहाँ से पेस्ट एंड then crack. क्या पासवर्ड था इनेबल का? पासवर्ड इनेबल ही रखा था हमने, है ना। तो Password इसको भी ब्रेक कर सकते हैं।
Yes.
तो रियल टाइम पे कभी भी इनेबल का पासवर्ड भी हम इनेबल नहीं रखते, पहली बात तो। दूसरी चीज है कि हम उसको पासवर्ड सेवन में भी नहीं रखते। हम इसको कैसे रखेंगे, देखो मैंने क्या किया, यहाँ पे इनेबल पासवर्ड कीवर्ड टाइप किया था, यहाँ भी पासवर्ड की जगह मैं कौन सा कीवर्ड यूज करूंगा, सीक्रेट।
Secret.
मैं फिर से इनेबल देता हूं। तो मैंने देखो पहले मैंने कमांड दिया था इनेबल पासवर्ड और पासवर्ड भी क्या रखा था, इनेबल। अब मैं कमांड दे रहा हूं Enable password, Sorry password नहीं, सीक्रेट, और पासवर्ड में सेम वापस वही रख देता हूं, इनेबल वाला ही, इनेबल।
Enable. Secret.
तो क्या ये कमांड काम करेगा नहीं करेगा वो देखते हैं। तो मैंने यहाँ पे इनेबल सीक्रेट इनेबल, यानी पहले मैंने पासवर्ड ये दिया था और उसके बाद मैंने अब कमांड ये दे दिया इनेबल सीक्रेट इनेबल, एंटर किया तो यहाँ पे देखो एक एरर दे रहा है। क्या एरर दे रहा है? The enable secret you have chosen is the same as your enable password. जो आपने इनेबल पासवर्ड के अंदर जो पासवर्ड आपने दिया था वही पासवर्ड आप कहां पे भी दे रहे हो, सीक्रेट में भी दे रहे हो।
Secret.
This is not recommended. ये क्या है, रिकमेंडेड नहीं है। री एंटर the enable secret, मतलब कह रहा है कि भाई आपने एक बार पासवर्ड सेट किया था इनेबल पासवर्ड, इनेबल भी रखा था उसका भी, आप अब दे रहे हो इनेबल सीक्रेट, तो आप सेम पासवर्ड इसके साथ नहीं रख सकते, आपको डिफरेंट रखना पड़ेगा। और ये दे भी रहा है कि दिस इज नॉट रिकमेंडेड और re enter the enable pass secret, मतलब आपको दोबारा से करना तो फिर से करो, लेकिन मैं यहाँ पे इनेबल की जगह मान के चलो कुछ भी दे सकता हूँ, बट इनेबल मैं नहीं रख सकता।
ठीक है, वन टू थ्री रख दिया, इसने ले लिया ना। अब मैं जब, अब मैं जब शो डू शो रन करूंगा ना, तो मुझे वहां पे इनेबल का दोनों पासवर्ड शो करेंगे, मतलब पासवर्ड वाला जो इंक्रिप्शन है वो वाला भी और सीक्रेट वाला भी।
Yes.
देखो कर रहा है शो दोनों, इनेबल सीक्रेट वाला भी शो कर रहा है और इनेबल पासवर्ड वाला भी शो कर रहा है। लेकिन अगर मैं इनेबल पासवर्ड इनेबल से लॉगिन करता हूं तो क्या लॉगिन होगा, देखते हैं। मैंने यहां से इनेबल दिया, सॉरी यूजर नेम डालता हूं मैं यहाँ पे एडमिन, पासवर्ड एडमिन, ठीक है। मैंने यहाँ पे इनेबल टाइप किया तो इनेबल का पासवर्ड मैं दे रहा हूँ enable, E N A B L E, enter मारा, उसने नहीं लिया। तो जो इनेबल पासवर्ड के अंदर मैंने पासवर्ड दिया था इनेबल, उसने इसको एक्सेप्ट ही नहीं किया। दोबारा से ट्राई मारते हैं, E N A B L E, नहीं ले रहा है। अब मैं दे रहा हूं वन टू थ्री, ले लिया। तो एक चीज ध्यान रखना कि इनेबल पासवर्ड आपने दिया है, ये दे दिया इनेबल पासवर्ड इनेबल, और यहाँ पे इनेबल पासवर्ड आपने सीक्रेट दिया वन टू थ्री, आपके दोनों पासवर्ड रनिंग कॉन्फ़िगरेशन के अंदर शो करेगा, ये वाला भी और ये वाला भी। लेकिन आपकी प्रेफरेंस लॉगिन करने की कौन सी रहेगी, सीक्रेट वाले से, इससे आप लॉगिन नहीं कर सकते हो। क्लियर हुआ ये चीज,
Yes.
समझ में आया? तो इनेबल पासवर्ड तो हमने लगा दिया एक पासवर्ड कीवर्ड के साथ और एक सीक्रेट कीवर्ड के साथ।
Yes sir.
तो सीक्रेट कीवर्ड के साथ जब भी आप इनेबल को लगाओगे तो आपकी प्रेफरेंस इसकी रहेगी, इसकी नहीं रहेगी। दोनों पासवर्ड आपको आपके रनिंग कॉन्फ़िगरेशन में शो करेगा, लेकिन लॉगिन सिर्फ किससे करने देगा, वो सीक्रेट वाले पासवर्ड से, ठीक है।
Secret.
उसके बाद अब हम बात करते हैं जो हमने यूजर्स ने बनाए हैं वो मुझे रिमूव करना।
Yes.
हो सकता है कि यूजर वन छोड़ के चला गया है, होता है ना कंपनीज के अंदर बंदे तो परमानेंट तो आते नहीं, छोड़ के चले जाते हैं, तो मुझे यूजर वन को रिमूव करना है, ठीक है।
Yes.
तो कैसे करूंगा मैं? और अगर मुझे अपने इनेबल पासवर्ड को रिमूव करना है तो मैं कैसे करूंगा? कई बार होता है कि हमें इनेबल पासवर्ड रिमूव करना पड़ता है, तो मैं कैसे करूंगा? अब हम उसके ऊपर बात कर रहे हैं, ठीक है। सो सबसे पहले मैं बता रहा हूं कि यूजर, मान के चलो यूजर वन जो है वो छोड़ के चला गया, ठीक है। कॉन्फ़िग मोड पे जाओ और यहां पे टाइप करो no user name admin do, अरे मैंने गलती कर दी, एडमिन को क्यों हटा दिया, user name admin password admin, ठीक है। मैं एक सेकेंड दोबारा से लॉग इस पर आता हूँ, कॉन्फ़िग मोड पे जाता हूँ, no user name user one do show run, यूजर वन चला गया यहाँ से, देखो
Yes.
Command क्या टाइप किया मैंने, नो यूजर नेम, यूजर का नाम दे दो,
User name user
ठीक है। मतलब सिंटैक्स अगर मैं बात करूं, नो यूजर नेम, फिर उसके बाद यूजर का, यूजर का नेम आ जाएगा, ठीक है, जो भी आपने दिया था।
yes.
तो मेरे केस में क्या था, यूजर का नेम यूजर वन था।
User one.
मुझे अगर मान के चलो राजेश को रिमूव करना है तो what I do, I will do you no user name Rajesh, do show run, चला गया राजेश, क्लियर है।
Yes.
तो ऐसे ही मैं बाकी के भी हटा देता हूँ। No you, no user name Amit, और उसके बाद यूजर टू एंड एक ही रखते हैं हम लोग, user three, do write, do show run. So आप देख सकते हो कि सारे जो यूजर्स नेम है वो रिमूव हो चुके हैं और ओनली अभी रोहित अभी बचा हुआ है। तो एक काम करते हैं, नो यूजर नेम रोहित, सिर्फ एक ही पासवर्ड, एक ही यूजर नेम रखते हैं, डू शो रन, सिर्फ और सिर्फ, अ, एडमिन वाला रखते हैं हम लोग, सिर्फ और सिर्फ एडमिन वाला, ठीक है। पासवर्ड इसका एडमिन है, ठीक है। तो कोई डाउट, सीक्रेट पासवर्ड समझ में आ गया कैसे रिमूव करते हैं यूजर नेम, ठीक है।
No. Yes.
अब हम कर रहे हैं कि इनेबल पासवर्ड को, देखो मैं जैसे एग्जिट करूंगा, एग्जिट करूंगा तो यहाँ तो यूजर नेम मांग रहा है एडमिन एडमिन, ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूं कि जो मैंने इनेबल का पासवर्ड सेट किया था इनेबल वन टू थ्री, मैं इसको रिमूव करना चाहता हूं, दोनों पासवर्ड सीक्रेट वाले को भी और पासवर्ड इनेबल करने को, करने को भी। तो कॉन्फ़िग मोड पे जाओ, आप टाइप करो कमांड नो इनेबल पासवर्ड। इस कमांड से क्या होगा कि इनेबल का पासवर्ड जो था वो रिमूव हो जाएगा। देखते हैं पहले डू शो रन, मैंने भी सिर्फ और सिर्फ पासवर्ड रिमूव किया, सीक्रेट वाला नहीं किया है। देखो इनेबल का जो सीक्रेट वाला है वो अभी भी है, लेकिन पासवर्ड वो चला गया है। लेकिन मुझे इसको भी करना है तो मुझे क्या करना होगा, नो इनेबल पासवर्ड। बस नो कमांड ध्यान रखना, जो कमांड आप टाइप करते हो पासवर्ड आपको देने की जरूरत नहीं है, बस आप no enable secret आएगा,
No enable password C S C कर लेंगे।
सीक्रेट एंटर किया, डू शो रन करते हैं। तो यहाँ पे कोई इनेबल का पासवर्ड नहीं है, तो आप देखो जब मैं नेक्स्ट टाइम पे लॉगिन करूंगा तो it will never ask me the password. ये तो यहाँ तो पूछेगा यूजर नेम, ये तो ऑथेंटिकेशन के लिए है, इसको भी हम रिमूव करेंगे अभी।
यस।
एडमिन एडमिन, अभी हमने किसका पासवर्ड आया, इनेबल का। तो देखो कोई मांगा इसने इनेबल के ऊपर पासवर्ड?
नहीं।
नहीं मांगा। अब हम क्या करते हैं, जो हमने लोकल ऑथेंटिकेशन लगाया था ना, यूजर नेम एंड पासवर्ड, वो हम करेंगे। तो उसको कैसे हटाएंगे हम लोग, कॉन्फ़िग मोड पे जाओ, और हमने कहां पे लगाया था, लाइन कंसोल जीरो पे लगाया था, तो आपको लाइन कंसोल जीरो पे जाना पड़ेगा।
लाइन कंसोल जीरो पे जाना पड़ेगा। हमें अभी पासवर्ड कहाँ पे लगा रखा था हमने यूजर नेम पासवर्ड, जब भी कोई कंसोल पे लॉगिन करे, है ना, हमें क्या करना है, इसको रिमूव करना है।
Yes.
सो मैं सबसे पहले लाइन कंसोल जीरो पे जाऊंगा और यहाँ पे दे दूंगा no login,
Local.
Yes, no login local देते ही क्या करेगा ये मेरे से मांगे नहीं रहा मेरे से पासवर्ड। अब डायरेक्ट इनेबल पे जाओ, बस।
Yes.
एनी क्वेश्चंस इसके अंदर, कोई डाउट?
No.
समझ में आ रहा है कमांड्स, मजे आ रहे हैं कमांड में?
No. यस.
ठीक है, प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। ठीक है, मैं आपको बता रहा हूँ कि कमांड्स में ऐसे ऐसे बताऊंगा जो आपको सीसीएनए में तो सिखाते ही नहीं है, और बहुत अच्छी अच्छी कमांडें मिलेंगी आपको। नाउ अब हम क्या करने वाले हैं कि हमने क्या क्या कर लिया पहले ये देख लेते हैं। हमने सबसे पहले बात की जाए कि हम इसको हटाते हैं अभी। नाउ हमने रनिंग कॉन्फ़िगरेशन कैसे चेक करते देख लिया, पासवर्ड को कैसे इंक्रिप्शन करते ये देख लिया, पासवर्ड को कैसे रिमूव करते हैं इनेबल का वो भी देख लिया, और हमने रिमूव लोकल ऑथेंटिकेशन भी देख लिया।
Yes. Hmm. Yes.
यानी हमने सारी ये चीजें कंप्लीट कर ली। किसी में कोई डाउट?
Yes. No.
ओके, नाउ अब हम कुछ चीजें देखते हैं, लाइक अभी टाइम है अपने पास, तो हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग telnet कॉन्फ़िगर करते हैं। सिर्फ telnet बताऊंगा, एसएसएच को मैं अभी क्लियर नहीं करूं, एसएसएच को अभी नहीं बताऊंगा, सिर्फ और सिर्फ telnet बताऊंगा।
Yes.
तो telnet क्या है उसके बारे में बात करते हैं। सो telnet, तो telnet क्या है, आपका एक प्रोटोकॉल है। Telnet is a protocol, is a TCP, या कह सकते हो is a protocol, protocol works on TCP port number 23। तो telnet का पोर्ट नंबर कितना होता है? 23, ध्यान रखना, ठीक है, क्योंकि हम लोग पैकेट फ्लो करेंगे, जब पैकेट फ्लो के अंदर telnet को हम लोग यूज करेंगे एज अ टेस्टिंग के पर्पस के लिए।
Twenty three.
तो telnet क्या है, एक प्रोटोकॉल है जो कि works on TCP port number 23। मैंने आपको बताया था दो तरह के प्रोटोकॉल होते हैं, टीसीपी एंड यूडीपी। इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिफरेंसेस देखेंगे। टीसीपी एंड यूडीपी दो प्रोटोकॉल हमारे होते हैं, कौन से लेयर पे होते हैं प्रोटोकॉल है दोनों, बता सकते हो? टीसीपी यूडीपी कौन से लेयर के प्रोटोकॉल है?
Third network layer.
No, transport layer याद होगा आपको, ट्रांसपोर्ट लेयर पे दो प्रोटोकॉल थे, टीसीपी यूडीपी, या कह सकते हो लेयर,
हाँ डेटा डेटा के बाद टीसीपी और यूडीपी होते हैं।
हाँ लेयर 4 प्रोटोकॉल है। तो TCP and UDP is a layer 4 protocol.
ये हमारे दोनों प्रोटोकॉल कौन से लेयर पे काम करते हैं?
Yes.
ट्रांसपोर्ट लेयर पे काम करते हैं। कोई डाउट?
नो.
चिंता मत करो, पीछे के सारी चीजें धीरे धीरे रिवीजन भी होती रहेंगी साथ साथ, क्योंकि मैं मैं सारी चीजें, क्योंकि जब कहीं भी हम लोग सीखते हैं ना तो हमें पहली चीजें पढ़ाई दी जाती हैं, तो कई बार हमारे को चीजें मिस हो जाती हैं, तो जहां पे ये चीज जरूरत है हम वहीं डिस्कस करेंगे चीज की।
Yes.
तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग कि telnet की बात करें तो telnet क्या है? Is a protocol works on TCP port number 23। And why we use telnet?
Three.
Why we use telnet? हम लोग telnet क्यों यूज करते हैं? Why? सो इसका आंसर है to take CLI access of the network devices remotely. अगर मुझे रिमोटली किसी नेटवर्क डिवाइस को एक्सेस करना है, उसका CLI access करना है बेसिकली, तो मुझे क्या चाहिए होगी? telnet. मुझे क्या चाहिए होगा? telnet. तो telnet आपका एक प्रोटोकॉल है जो आपकी हेल्प करता है आपका CLI access लेने के लिए। एग्जाम्पल के तौर पे मेरे पास एक फ्लोर है, इस फ्लोर के अंदर टोटल not floor building हमारे पास, और बिल्डिंग के अंदर ये फ्लोर्स बने हुए हैं डिफरेंट डिफरेंट, ठीक है। सो, मेरा नीचे जो सबसे ग्राउंड फ्लोर है विच इज सर्वर रूम, ये मेरा क्या है? सर्वर रूम है। और इस सर्वर रूम के ऊपर कहीं पे मेरा क्या रखा हुआ है? एक राउटर रखा हुआ है, ये मेरा राउटर है। मुझे इस राउटर को, अब मैं बैठा हूं यहां पे, दिस इज आईटी रूम, ये आईटी का फ्लोर है, ये फ्लोर आईटी का है, इस आईटी में मैं यहां बैठा हूं। मुझे इस राउटर को एक्सेस करना है अपने पीसी पे, तो मुझे रिमोटली एक्सेस करना होगा ना, तो मुझे उसके लिए क्या चाहिए होगा? telnet और एसएसएच, ये दो प्रोटोकॉल हैं। अभी हम लोग एसएसएच की बात नहीं करेंगे, हम लोग telnet की बात करेंगे। तो telnet का मतलब समझ में आया, telnet क्या एक प्रोटोकॉल है जो जिसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, रिमोट एक्सेस ले सकते हैं किसी भी नेटवर्क डिवाइस का। telnet कौन से लेयर पे काम करता है? It is a application layer. ये देखो telnet मेरा एक एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल है। telnet क्या है? Telnet is an application layer protocol. ये एप्लीकेशन लेयर के ऊपर काम करता है, ठीक है, प्रोटोकॉल जो कि आपका टीसीपी यूज करता है, टीसीपी पोर्ट नंबर 23। तो telnet is an application layer protocol, works on TCP layer, sorry TCP port number 23। कोई डाउट?
No.
ऊपर से तो नहीं गया कोई चीज? ऐसा तो नहीं कि telnet है क्या अभी कुछ माइंड में घूम रहा हो।
No.
telnet समझ लेना कि एप्लीकेशन है। और देखो नेटवर्क में दो चीजें होती हैं हमेशा, एक होता है काम मैनुअल
Yes.
एक होता है काम मैनुअल, दूसरा काम क्या होता है डायनेमिक, या फिर कह सकते हो ऑटोमेटिक। दो ही काम तरीके होते हैं नेटवर्क पे काम करने के, एक मैनुअल तरीका, दूसरा ऑटोमेटिक। मैनुअल तो हम खुद करते हैं, ये तो पता ही, इसमें तो जरूरत नहीं है। जहां पे बात की जाए ऑटोमेटिक की, तो ऑटोमेटिकली कोई काम परफॉर्म करने के लिए या डायनेमिकली कोई काम परफॉर्म करने के लिए वी नीड अ प्रोटोकॉल। तो ध्यान रखना, प्रोटोकॉल एक आपका सेट ऑफ रूल होता है, it is a set of rule. और प्रोटोकॉल का काम क्या होता है, आपके जितने भी नेटवर्क में जितने भी ऑटोमेटिक टास्क परफॉर्म होते हैं with the help of protocol. Without protocol आप किसी नेटवर्क को ऑटोमेट या किसी चीज को ऑटोमेट नहीं कर सकते, डायनेमिकली आप परफॉर्म नहीं कर सकते। तो जो भी चीज आपके लिए काम कर रहा है, मतलब प्रोटोकॉल आपके लिए काम कर रहा है। देखो, एक होता है आईपी एड्रेस को मैनुअल कॉन्फ़िगर करना, आप आईपी एड्रेस को क्या कर सकते हो, मैनुअल।
Yes.
दूसरा क्या है, डायनेमिकली। तो डायनेमिकली करने के लिए क्या प्रोटोकॉल चाहिए मुझे, डीएचसीपी। तो डी तो यहाँ पे आईपी एड्रेस आप मैनुअली खुद असाइन कर रहे थे, यहाँ पे आपके लिए हेल्प कौन कर रहा है, डीएचसीपी।
DHCP.
तो डीएचसीपी एट the end आपका प्रोटोकॉल क्या कर रहा है, आपका हेल्प ही तो कर रहा है। तो प्रोटोकॉल आपका हेल्प करता है आपके किसी भी डिवाइस के ऊपर काम करने। ध्यान रखना, किसी भी चीज को ऑटोमेट करने के लिए हमें प्रोटोकॉल की रिक्वायरमेंट होती है, प्रोटोकॉल के बिना वो काम कर ही नहीं सकता। तो अब मुझे फिजिकल एक्सेस लेने के लिए मुझे खुद राउटर के पास जाना पड़ रहा था, है ना, मुझे राउटर के पास जाना पड़ रहा था, केबल लेके प्लग करना पड़ रहा था, उसका तो फिर मैं अपने पीसी में कनेक्ट कर रहा था, फिर मैं एक्सेस ले रहा था।
Yes.
ये टोटली काम क्या हो रहा है, मैनुअल। मैं मैनुअल फ्लोर पे गया, राउटर को दिखा अपने टेबल पे रखा, उस पे केबल प्लग किया, उसके बाद मैंने अपने उसको अपने सिस्टम के साथ कनेक्ट किया, फिर मैंने पुट्टी लिया, उसके बाद एक्सेस किया। टोटली काम क्या हो रहा है, मैनुअल।
मैंने
लेकिन मैं इसी टास्क को मैनुअल ना करने के बजाय अपने सीट पे बैठ के करना चाहता हूं, एक्सेस लेना चाहता हूं, तो मुझे उसके लिए क्या चाहिए होगा, एक प्रोटोकॉल जो मेरी उसको हेल्प करेगा, वहां पे मुझे बिना जाए वो ऑटोमेटिकली मेरी हेल्प करेगा। तो उसके लिए हम लोग कौन सा प्रोटोकॉल यूज करेंगे, telnet. समझ में आया प्रोटोकॉल का मतलब?
Yes sir.
Telnet का मतलब भी समझ में आ गया। तो telnet को हम लोग कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं वो मैं बता रहा हूं। तो telnet को how to configure, how to configure telnet, ठीक है, ऑन राउटर। अभी हम राउटर की बात करें, स्विच और राउटर सबके सेम ही है, बट अभी मैं राउटर लिख रहा हूं, ठीक है। तो how to configure telnet on a router, तो सबसे पहले कमांड आपको क्या करना होगा, पहले आपको कॉन्फ़िगर मोड पे जाना होगा, कॉन्फ टी। कॉन्फ़िगर मोड पे जाओगे और यहां पे आपको कमांड टाइप करना है लाइन वीटीवाई जीरो टू, कुछ भी लाइन वीटीवाई, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज बताता हूं, इसको आगे प्रोसेस करने से पहले, ये मेरे पास एक राउटर है, राउटर के ऊपर दो पोर्ट्स बने हुए हैं।
F zero by zero और एफ जीरो बाय वन, ठीक है। नाउ और मेरे पास क्या है, एक कंसोल पोर्ट है, this is my console port, console port. तो ये मेरा कंसोल पोर्ट है और जो मेरे ये F zero by zero and F zero by one है, दिस इज माई, ये जो दोनों पोर्ट्स हैं, this is my data port. ये मेरे क्या है, डेटा पोर्ट, जहां से मेरा डेटा ट्रेवल करेगा। नाउ ये मेरा कंसोल पोर्ट है, तो अगर तो मुझे राउटर का फिजिकल एक्सेस लेना है तो मैं इस पोर्ट के थ्रू लूंगा, और अगर मुझे इस राउटर का रिमोट एक्सेस लेना है तो मैं इन डेटा पोर्ट के ऊपर, डेटा पोर्ट से लूंगा। तो डेटा पोर्ट पे बेसिकली हम लोग क्या कॉन्फ़िगर करते हैं, आईपी एड्रेसेस। तो ध्यान रखना, telnet के लिए एक मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि आपके पास आईपी एड्रेस होना चाहिए। telnet के लिए आपका मिनिमम रिक्वायरमेंट है आपकी आईपी एड्रेस होना चाहिए डिवाइस के ऊपर कॉन्फ़िगर किया हुआ। अगर तो डिवाइस के ऊपर, क्योंकि रिमोट एक्सेस करने के लिए मुझे कुछ ना कुछ तो कम्युनिकेशन प्रोसेस चाहिए होगा ना, तो मुझे आईपी एड्रेस चाहिए होगा। Without IP address we can not do the telnet, मैं telnet नहीं कर सकता। सो, मेरे को क्या करना पड़ेगा, डेटा पोर्ट के ऊपर क्या करना पड़ेगा, आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। मान के चलो इसके ऊपर मैंने आईपी एड्रेस दे दिया एफ जीरो बाई जीरो के ऊपर, एफ जीरो बाई जीरो के ऊपर मैंने आईपी एड्रेस दे दिया ten dot one dot, sorry, ten dot one dot one dot one and another is twenty dot one dot one dot one. क्योंकि मेरा यहाँ पे राउटर है, मुझे पता है कि मैं क्लास ए का यूज कर रहा हूं और मैं एक सेम सबनेट में दूसरे एंड पे नहीं दे सकता, मैंने दो डिफरेंट नेटवर्क ले लिया। अब मैं अगर इस राउटर को telnet करूंगा तो मैं कि अपने पुट्टी पे जाके या फिर अपने कमांड प्रॉम्प्ट पे जाके लिखूंगा telnet और देन उसके बाद ten dot one dot one dot one IP दे दूं या मैं दे दूं twenty dot one dot one dot one. At then मेरे को क्या मिलेगा, इसका कंसोल मिलेगा। तो ध्यान रखना कि आप कोई भी आईपी के थ्रू आप इसको एक्सेस कर सकते हो। मल्टीपल आईपी आपके पास होते हैं, उनमें से किसी भी आईपी के ऊपर हिट मारो, आपके पास इस राउटर का कंसोल आ जाएगा। कोई डाउट?
नो।
तो telnet के लिए ध्यान रखना, telnet कंसोल पोर्ट के ऊपर telnet आप नहीं कर सकते हो। कंसोल पोर्ट आपका होता है फिजिकल एक्सेस लेने के लिए, लेकिन इनका अगर रिमोट एक्सेस लेना होगा तो मुझे राउटर के ऊपर अब एक दो चीज ध्यान रखना, आपको अगर telnet करना है तो आपका सबसे पहले आपका इंटरफेस के ऊपर आईपी एड्रेस होना चाहिए और आपका इंटरफेस अप होना चाहिए। विदाउट पासवर्ड आप उसको एक्सेस कर सकते हो। मैं विदाउट पासवर्ड, विदाउट पासवर्ड मैं telnet के थ्रू राउटर का एक्सेस ले सकता हूं, ठीक है। सो अब मैं कर रहा हूं कि कि हमने यहां पे कमांड टाइप किया था लाइन वीटीवाई। तो पहले हमने जब कंसोल कर रहे थे तो हमने लाइन कंसोल टाइप किया था, राइट, यही किया था लाइन कंसोल, और उसके बाद जीरो टाइप किया था।
Yes yes.
तो लाइन देखो, लाइन क्या है, लाइन आपका कीवर्ड है, ठीक है, जिसके थ्रू मैं कंसोल का एक्सेस और आपका ये टर्न कंसोल एंड फिजिकल एक्सेस और दूसरा मैं रिमोट एक्सेस ले सकता हूं with the help of line keyword. तो लाइन कीवर्ड के थ्रू मैं क्या कर रहा हूं, मैं उस डिवाइस का एक्सेस ले रहा हूं, या फिजिकल लूंगा या मैं क्या लूंगा रिमोटली। तो अगर तो मैं रिमोटली लूंगा तो मैं कमांड यूज करूंगा लाइन वीटीवाई। वीटीवाई का मतलब होता है वर्चुअल टर्मिनल। लाइन वीटीवाई का मतलब, वीटीवाई का मतलब क्या होता है, वर्चुअल टर्मिनल। तो जो हमारी ये जो इंटरफेसेस हैं इसको बेसिकली हम क्या बोलते हैं, वीटीवाई, वर्चुअल टर्मिनल। तो इसको मैं लाइन वीटीवाई के थ्रू करूंगा। तो मैं कमांड क्या टाइप करूंगा, लाइन वीटीवाई, और उसके बाद मैं पूरा कमांड आप यहाँ पे टाइप नहीं किया है तो पूरा कमांड टाइप कर लेता हूं। मैं यहाँ पे कमांड क्या डालूंगा, कॉन्फ़िग मोड पे जाके फिर मैं लिखूंगा लाइन वीटीवाई और यहाँ पे मैं नंबर्स दूंगा कुछ जीरो से फोर, ठीक है। और उसके बाद मैं दूंगा यहाँ पे लॉगिन। ये कमांड देते के साथ ही, ये कमांड देते के साथ ही क्या होगा, मेरे इस राउटर के ऊपर क्या कॉन्फ़िगर हो जाएगा, telnet, ठीक है। उसके बाद मैं क्या कर सकता हूं, मैं रिमोटली, रिमोटली मैं सर राउटर को मैनेज कर सकता हूं। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले मैं दोबारा से बता रहा हूं कैसे कॉन्फ़िगर करेंगे, मैं एक बार फिर से कमांड लिखवा देता हूं। सबसे पहले मैं जाऊंगा कॉन्फ़िग मोड पे, कॉन्फ़िग लिखूंगा, यहाँ पे टाइप करूंगा लाइन V T Y zero two four. अभी मतलब मैं समझा दूंगा ये जीरो टू फोर हमने यहाँ पे क्यों डाला है। उसके बाद मैं दूंगा log in local, sorry not log in local, log in भी दे सकता हूँ, ठीक है। और लॉगिन लिख के एंटर मारूंगा और उसके बाद मेरे को फिर यहाँ पे क्या हो डालना पड़ेगा, एक पासवर्ड, क्योंकि लॉगिन मैंने आपको यहाँ पे कौन सा कीवर्ड दिया है, लॉगिन, और लॉगिन के लिए क्या चाहिए होगा मुझे, एक पासवर्ड। तो पासवर्ड दूंगा मैं यहाँ पे वन टू थ्री। अब मेरी ये कॉन्फ़िगरेशन फुलफिल हो गई telnet के लिए। मैं आपको पहले करके दिखाता हूं, फिर मैं यहाँ पे जीरो टू फोर का मतलब भी समझाऊंगा, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूं, यहाँ पे मैं इन सबों को मैं रिमूव करता हूं, ठीक है। फिर से स्टार्टिंग से सब कॉन्फ़िगर करते हैं ताकि चीजें अच्छे से क्लियर हो। सो, मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूं, देखो मैं यहाँ पे करने वाला हूं कि मैं यहाँ पे एक स्विच लूंगा, एक स्विच लूंगा, इस स्विच से मैं एक राउटर लूंगा, एक राउटर को कॉन्फ़िगर करूंगा और इस स्विच के साथ मैं लूंगा टोटल चार पीसी, पीसी वन, एक सेकेंड, पीसी वन ले लेते हैं इसको, PC one, PC two, PC three and then PC four. ठीक है, मैंने यहाँ पे पीसी वन ले लिया, पीसी टू ले लिया, पीसी थ्री ले लिया, पीसी फोर ले लिया। आईपी एड्रेस भी मैं बताऊंगा क्या डालेंगे हम लोग। नाउ सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूं, मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगर करता हूं पहले तो केबल्स कनेक्ट। तो मेरा राउटर टू स्विच है, स्ट्रेट केबल जाएगा। मैंने यहाँ पे gig zero by zero by zero, देखो यहाँ पे gig zero by zero by zero है। एक काम करते हैं, सिंपल सा लेते हैं थोड़ा सा राउटर, हाई डेफिनेशन ना लेके मैं टू नाइन डबल वन वाला ही ले लेता हूँ, सिंपल। और उसके बाद मैंने यहाँ से सबसे पहले क्या किया, मैंने गिग जीरो बाय जीरो से मैंने इसके गिग जीरो बाय वन से इसको कनेक्ट कर दिया, ठीक है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे पीसीज ले रहा हूँ और पीसीज को भी मैं यहाँ से ऑटोमेटिक केबल के थ्रू कनेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने चार पीसी ले लिए, PC one, PC two, PC three, PC four. मैं क्या करूंगा, आईपी एड्रेस दूंगा मैं इस राउटर के ऊपर one ninety two one sixty eight one dot one ten dot one, ठीक है। ये टेन डॉट वन मैं इस राउटर के इस इंटरफेस के ऊपर आईपी दूंगा गिग जीरो बाय जीरो के ऊपर। नाउ उसके बाद यहां पे मैं दूंगा टेन डॉट टेन, यहां दूंगा टेन डॉट इलेवन, यहां दूंगा टेन डॉट ट्वेल्व और यहां पे टेन डॉट थर्टीन। मैंने चार पीसी लिए हैं, रीजन भी इसके पीछे अभी हम डिस्कस करेंगे तब समझ में आएगा। नाउ मैं सबसे पहले इनके ऊपर आईपी एड्रेस कॉन्फ़िगर कर लेता हूं थोड़ा क्विकली। टेन डॉट टेन, गेटवे की जरूरत नहीं है क्योंकि सेम नेटवर्क में है अभी ये पीसीज, तो क्या मुझे गेटवे की जरूरत पड़ सकती है यहाँ पे? अगर मैं गेटवे नहीं दूंगा तो क्या कम्युनिकेशन पॉसिबल है इन दोनों सबके बीच में आपस में?
यस सर, स्विच किया, स्विच।
नहीं, स्विच के ऊपर नहीं कह रहा हूं मैं, स्विच नहीं यहाँ पे कंसीडर करना, यहाँ पे ये कंसीडर करना कि ये जो दोनों पीसी है ये सेम नेटवर्क में है,
यस,
तो मुझे यहाँ पे गेटवे की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, ठीक है।
नहीं होगी।
डोंट वरी, मैं ऐसे ऐसे एग्जांपल लूंगा, ये सारी चीजें एकदम क्लियर हो जाएंगी। नाउ तो मैं यहाँ पे क्या करने जा रहा हूँ, मैंने यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आईपी एड्रेस दिया, गेटवे यहाँ पे कॉन्फ़िगर नहीं कर रहा हूँ। क्यों नहीं कर रहा हूँ? क्योंकि मेरे को पता है कि मेरे सारे के सारे सेम नेटवर्क में है, we don't need the gateway. So मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, टेन डॉट टेन दे दिया आईपी, इस पे चलो ten dot eleven. आपको कभी पिंग करके भी दिखाऊंगा, आपस में पिंग कर भी दूंगे ये। ट्वेल्व थर्टीन सेम नेटवर्क में है, तो देखो मैं पिंग करता हूं, पिंग 192.168.10.12 को कर लेते हैं, पिंग हो रहा है तो पिंग होगा ही होगा, ठीक है। अभी मैं इस राउटर के ऊपर इंटरफेस के ऊपर आईपी एड्रेस दूंगा पहले मैं, तो चलते हैं। मैं कैसे आया राउटर के ऊपर, देखो मैंने राउटर के ऊपर क्लिक किया और यहाँ पे इस सीएलआई वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। मैं डायरेक्टली मैं डायरेक्ट मैं सीएलआई ले रहा हूँ इसका, ठीक है। मैं यहाँ पे जाके क्लिक कर दूंगा, क्लिक करते ही सीएलआई एक्सेस आ जाएगा इसका, सीएलआई पे चला गया। मैंने यहाँ पे इनेबल किया, ठीक है, और कॉन्फ़िग मोड पे चले गए, इंटरफेस गिग जीरो बाय जीरो पे चले गए, और नो शट कमांड जरूर देना है ताकि मेरे इंटरफेस अप आ जाए, और आईपी एड्रेस मुझे देना है one ninety two one six eight ten dot one, जो पहली वाली आईपी मैंने वो दे दिया गेटवे के साथ, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैंने आईपी एड्रेस तो दे दिया है, ठीक है। अब मुझे चेक करना है कि क्या ये पिंग कर रहा है, चेक करते हैं। पिंग 192.168.10.1 को पिंग करना है गेटवे को, यस पिंग कर रहा है, मतलब यहां से यहां से इस राउटर को पिंग कर पा रहा हूं, इससे भी कर पाऊंगा, इससे भी और इससे भी कर पाऊंगा। मैं दिखा भी देता हूं करके ताकि हम लोग श्योर हो जाएं इस चीज को लेके। पिंग 192.168.10.1 को करेंगे, राउटर के आईपी से पिंग आ रहा है, ठीक है भाई। पिंग इनिशियली आप ना हमेशा ध्यान रखना जब भी आप, क्योंकि आप लोग फ्रेशर हो तो I think सबसे पहला काम यही करना कि जब भी आप कोई नेटवर्क में डिवाइस लगा रहे हो पहले उनको आपस में पिंग करा लो, उसके बाद प्रैक्टिकल करना, क्योंकि पिंग नहीं करेगा, क्योंकि पिंग आपका पहला स्टेप होता है ये चेक करने के लिए कि रीचेबिलिटी है ही नहीं है। तो मान के चलो अपने इंटरफेस पे आईपी एड्रेस दे दिया बट इसको आपने नो शट नहीं किया और आप telnet कॉन्फ़िगर करके बैठे हो, telnet ले नहीं पा रहे हो, telnet लोगे कैसे जब तक इंटरफेस अप नहीं होगा। तो सबसे पहले होता है कि आप हमेशा चेक कर लो इनके बीच में कम्युनिकेशन प्रॉपर हो रही है कि नहीं हो रही है, उसके बाद फिर आप नेक्स्ट टास्क करो। जब आप एडवांस हो जाओगे फिर आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, टेस्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर आप डायरेक्टली प्रैक्टिकल कर सकते हो, ठीक है। सो इस पे भी चेक कर लेते हैं, पिंग 192.168.10.1। तो मतलब मैंने ये चेक कर लिया कि मेरे सभी पीसी के साथ ये राउटर पिंग कर रहा है। यहां तक समझ में आया? यहां पे कोई डाउट इस टोपोलॉजी को बनाने में, आईपी एड्रेस को कॉन्फ़िगर करने में कोई डाउट तुमको कुछ ही समझ में ना आया हो?
नो।
ठीक है, ओके। नाउ अब मैं, मैं क्या करने जा रहा हूं, अब मैं करने जा रहा हूं telnet कॉन्फ़िगर, ठीक है। सो telnet कॉन्फ़िगर करने के लिए राउटर पे जाऊंगा, राउटर पे जाने के बाद मैं कमांड टाइप करूंगा, कॉन्फ़िगर मोड पे ऑलरेडी हूं मैं, कॉन्फ़िगर मोड और कॉन्फ़िग टी नहीं टाइप करूंगा क्योंकि ऑलरेडी मैं कॉन्फ़िगर मोड पे ही हूं। और यहां पे मैं कमांड टाइप करूंगा line VTY zero two four, zero space four दिया मैंने। क्यों दिया है? मैं पे जीरो स्पेस फोर नहीं दे रहा हूं, मैं यहाँ पे जीरो स्पेस टू दे रहा हूं। मैंने यहाँ पे जीरो स्पेस क्या दिया है? टू दिया है।
एंटर। और उसके बाद मैंने यहाँ पे दे दिया पासवर्ड 123 और मैंने दे दिया लॉगिन, do show history. मैंने ये कमांड टाइप किया है, line V T Y zero two four zero, एक सेकेंड, इसको एक काम करते हैं, यहाँ पे ना लिख के नोट पेंट पे ही चलते हैं वापस। मैंने क्या किया, ये कमांड टाइप किया जो मैंने आपको दिखाया, line V T Y zero two four किया, पासवर्ड सेट कर दिया 123, लॉगिन सिर्फ टाइप कर दिया। कंसोल के लिए मैंने क्या टाइप किया था, line console 0
Login.
password 123 and login, यही टाइप किया था। सिर्फ यहाँ पे फर्क क्या है, कंसोल का फर्क है।
Yes.
वीटीवाई कंसोल की जगह क्या है, वीटीवाई है, virtual terminal and 0 to 2। Now अब मैं ये चेक करना चाहता हूं कि क्या मैं इसका telnet कर पा रहा हूं या नहीं कर पा रहा हूं, ठीक है। तो पीसी पे आओ, कमांड प्रॉम्प्ट पे जाओ, कमांड प्रॉम्प्ट पे कमांड टाइप करो telnet और स्पेस देके इसकी आईपी एड्रेस, तो 192.110.1 था, 192.168.10.1। मैं जैसे ही एंटर करके एंटर मारूंगा, ये मुझसे क्या मांग रहा है, पासवर्ड। पासवर्ड मैंने क्या दिया था, 123, एंटर कर दिया, नहीं ले रहा है, 123, गलती से कुछ और टाइप हो गया था। 123 करते मेरे पास पीसी, देखो मैं बैठा कहां पे हूं, मैं पीसी पे बैठा हूं, मैं, मैं पीसी पे बैठा हूं। पीसी का मैंने सीएलआई एक्सेस ले रखा, यहां से मैंने राउटर को एक्सेस कर लिया। रियल टाइम पे ऐसे ही होता है। तो अब देख रहे हो कि मेरे पास यहाँ पे कौन से मोड पे, यूजर एग्जैक्ट मोड पे हूं, तो मुझे यहाँ पे क्या काम करना पड़ेगा, इनेबल पास, इनेबल टाइप करना पड़ेगा।
Enable.
इनेबल टाइप करके मैं एंटर मारूंगा तो यहाँ पे क्या लिखा आ रहा है,
No password.
तो आपने इनेबल के ऊपर कोई पासवर्ड सेट किया। तो एक चीज ध्यान रखना, अगर आप राउटर को फिजिकल एक्सेस कर रहे हो तो आप इनेबल के ऊपर पासवर्ड सेट करो या ना करो कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर आप राउटर को रिमोटली एक्सेस करना चाहते हो तो एक मैंडेटरी है कि आपके पास इनेबल पासवर्ड क्या होना चाहिए, सेट होना चाहिए। अगर आप इनेबल पासवर्ड सेट नहीं करोगे, आप इनेबल कमांड मतलब आप प्रिविलेज मोड पे जा ही नहीं सकते हो। तो यहाँ पे इसने मैसेज दिया नो पासवर्ड सेट, क्योंकि मैंने तो अभी तो इनेबल पे कोई पासवर्ड सेट ही नहीं किया। ये कंसोल के ऊपर मैं एक्सेस कर सकता हूं, लेकिन रिमोटली अगर मुझे इस राउटर को मैनेज करना है तो मुझे क्या चाहिए होगा, एक पासवर्ड चाहिए होगा। किसका, इनेबल पासवर्ड। तो करते हैं इनेबल पासवर्ड। राउटर पे आओ वापस, राउटर पे आने के बाद मैंने राउटर पे मैंने रह गया इनेबल पासवर्ड, इनेबल ही टाइप कर देते हैं।
<coughs> फिर से मैं पीसी पे आया, फिर से इनेबल टाइप किया, मांग रहा पासवर्ड है इनेबल का, इनेबल। मैं राउटर के प्रिविलेज मोड पे आ गया। अब मैं यहीं से सिस्टम पे बैठ के ही कॉन्फ टी, do show run, ये सारी कमांड में यहाँ बैठ के सकता हूँ। अब मैंने रिमोट ले एक्सेस ले रखा है राउटर का, डू शो रन, देख रहे हो सारी कमांड आ रही है अब। मतलब मैं पीसी पे बैठ के ही सारी की सारी चीजें मैनेज कर सकता हूँ राउटर को। तो हो सकता है ये राउटर मेरा कौन से फ्लोर पे रखा हो, फर्स्ट फ्लोर, फिफ्थ फ्लोर पे रखा हो, और मैं अपने ग्राउंड फ्लोर से बैठ के, या फिर ये ग्राउंड फ्लोर पे रखा है, ये मैं फिफ्थ फ्लोर पे बैठ के लॉगिन कर रहा हूँ। तो line V T Y zero two four मैंने वहां पे टू डाला था, ठीक है। अभी मैंने मैंने इस पीसी से बैठ के क्या किया है, एक्सेस किया हुआ राउटर का, हाँ या ना, ठीक है।
और तो
आ, क्या कह रहे हो, आ, समझ समझ में तो नहीं, ऐसा तो नहीं समझ में ना आया हो।
कुछ नहीं सर। नहीं, ऊपर वाला ये वी टी थ्री वहाँ पे कंफ्यूज होगा।
आ, नहीं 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 नहीं, उसको मत देखो, उसको मत देखो, उधर मत छोड़ो।
जीरो
आ, ये ये कह रहे हो line V T three two four log in, उसको, उसको नहीं छोड़ो। देखो मैंने क्या किया यहाँ पे, मैंने फिर से मैं इसको बंद कर देता हूँ, खड़े कर देता हूँ। मैं पीसी पे गया, इस पीसी पे गया, पीसी वन पे आया मैं, और पीसी वन पे मैं क्या कर रहा हूँ, telnet कर रहा हूँ। किसको, राउटर के आईपी को। मेरे से इसने क्या मांगा, पासवर्ड। पासवर्ड क्या था मेरा, वन टू थ्री। उसके बाद मेरे से इसने राउटर का एक्सेस दे दिया इसने मेरे को। अब मैंने यहाँ पे लिखा इनेबल, इसने इनेबल का पासवर्ड मांगा, इनेबल, और ये मेरे पास राउटर का पूरा एक्सेस आ गया। मैंने पीसी वन से बैठ के किसको एक्सेस कर लिया, राउटर को। पीसी टू पे भी चलो आप, पीसी टू पे चला मैं, पीसी टू पे गया या थ्री पे, सॉरी पीसी थ्री है यहाँ पे, पीसी थ्री है यहाँ पे, चलो कोई बात नहीं, इसको पीसी थ्री कर देते हैं और इसको पीसी टू कर देते हैं, ठीक है।
राउटर को।
मैं पीसी टू पे आ गया, ठीक है। अब पीसी टू पे आने के बाद भी मैं यहां से बैठ के भी telnet कर रहा हूं, सॉरी telnet के बाद आईपी एड्रेस देना है one ninety two one six ten dot one. PC two से मैंने लिखा वन टू थ्री और इनेबल लिखा और इनेबल पासवर्ड दे दिया। तो अब देखो मैंने पीसी टू से भी एक्सेस ले रखा है और पीसी वन से भी एक्सेस ले रखा है, ठीक है।
वन सेकंड
चलो इसको मिनिमाइज कर देते हैं, इसको भी मिनिमाइज कर। अब मैं पीसी थ्री पे आता हूँ, मैं यहाँ पे बैठ के डालता हूँ enable sorry telnet one ninety two one sixty eight ten dot one. फिर से इसने मुझसे पासवर्ड मांगा और मैंने दे दिया password one two three, enable enable, access आ गया। यानी पीसी वन से भी मैंने एक्सेस ले लिया राउटर का, पीसी टू से भी ले लिया और पीसी थ्री से भी ले लिया।
पीसी टू से पीसी थ्री से।
अब मैं पीसी फोर से ले रहा हूं, 192.168.10.1 एंटर कर रहा हूं, इसने एक मैसेज दे दिया मेरे को, क्या दे दिया, connection to close the foreign host, मतलब उसने मुझे एक्सेस लेने के लिए मना कर दिया, डिनाई कर दिया।
वन one
क्यों भाई, तीन से तो मैंने ले लिया, दूसरे वाले से लेके नहीं पा रहा हूं।
यस
इसका पीछे रीजन है कि जब भी मैंने कॉन्फ़िगर किया था तो आप वापस पेन पे चलते तो मैंने आपको बताया था, मैंने यहाँ पे कीवर्ड डाला था zero to four, sorry zero to two डाला था।
टू
इसका मतलब है कि एक बंदा, दो बंदा, तीन बंदा लॉगिन कर सकता है।
दो वन तीन बंदे।
जीरो टू वन मतलब जीरो लाइन पे, वन लाइन पे और टू लाइन पे, टोटल तीन लाइन बन जाएंगी मेरी इस कमांड से। और तीन लाइन का मतलब है कि at a time, same time पे राउटर को मैक्सिमम कितने नंबर ऑफ यूजर लॉगिन कर सकते हैं?
yes तीन।
चौथे बंदे से मैं लॉगिन नहीं करा सकता। चौथे बंदे के लिए मुझे करना क्या पड़ेगा, या तो मुझे इसको एक को रिमूव करना पड़ेगा।
यस
तो देखो मैं फोर से ट्राई करता रहूंगा ना, तब भी मैं नहीं कर पाऊंगा, नहीं कर पाऊंगा। क्यों नहीं कर पाऊंगा? क्योंकि ऑलरेडी तीनों लोग रिमोट लेके बैठे हुए हैं। तो मैं क्या कर रहा हूं, किसी एक बंदे को हटा देता हूं, पीसी वन पे चलता हूं और मैं क्या करता हूं, यहां से एग्जिट कर देता हूं। बाहर आ गया मैं, डायरेक्ट पीसी पे आ गया, सी ड्राइव पे आ गया। अब देखो, अब मैं पीसी पे चला जाऊंगा।
यस
अब मेरे से पासवर्ड पूछ रहा है, तो पासवर्ड डाला मैंने वन टू थ्री और इनेबल इनेबल, ठीक है।
इनेबल।
अब मैं पीसी वन पे वापस जाता हूं, अब मैं पीसी वन से एक्सेस करता हूं, अब पीसी वन को नहीं मिलेगा एक्सेस। तो आपकी लिमिटेशन हो गई यहाँ पे कि आपने जो कमांड दिया जीरो टू थ्री या फोर जो भी था, वहां पे आपकी कमांड एक्सेप्टेबल नहीं होगी, उस मैक्सिमम, मैक्सिमम लिमिट आपकी वो हो जाएगी। तो मैंने दिया था zero to two, that's mean आपके टोटल नंबर ऑफ यूजर्स कितने रहेंगे, सिर्फ और सिर्फ थ्री। तो मुझे अगर इसको इंक्रीज करना है तो वापस क्या करूंगा मैं, वापस से राउटर पे जाऊंगा, ठीक है, और मैं यहाँ पे लिखूंगा line V T Y zero to four कर देता हूँ या जीरो टू थ्री कर देता हूँ, ठीक है, and then log in, password one two three, ठीक है। अब देखो, अब यहां से इस पे भी एक्सेस है, इस पे भी एक्सेस है, इस पे भी एक्सेस है, इस पे भी एक्सेस आ जाएगा। आ गया एक्सेस। तो तीनों लोग, चारों लोगों ने अब लॉगिन कर लिया। क्यों लॉगिन कर लिया? अब पांचवा अगर बंदा आएगा तो क्या लॉगिन करने देगा? देख लेते हैं। एक पीसी और कनेक्ट कर लेते हैं हम लोग। हमने एक पीसी और मार्केट में लेके आए, मतलब अपने मार्केट कह रहा हूँ <laughs> नेटवर्क में, और मैंने इसको यहाँ से कनेक्ट कर दिया और इसको भी आईपी एड्रेस दे देते हैं हम लोग one ninety two one sixty eight ten dot thirteen था, फोर्टीन दे देते हैं उसको, और देखते हैं क्या ये, क्या ये telnet कर पाएगा। Telnet one ninety two one sixty eight डॉट वन, तो ये नहीं ले पाएगा। तो आपको पता लगा ना क्यों नहीं ले पाएंगे, क्योंकि मैक्सिमम मैंने जो लिमिट दी है जीरो टू थ्री दी है, that's mean number of user कितने होंगे, फोर। कोई डाउट इसके अंदर?
नो।
तो ये मेरा telnet Configuration था। तो telnet Configuration के लिए मैंने आपको बताया क्या कमांड करना पड़ेगा। कमांड आपको देनी होगी लाइन वीटीवाई, लाइन, लाइन लेना पड़ेगा, फिर वीटीवाई, यहाँ पे नहीं चलते, वहीं चलते वापस।
Zero twenty
लाइन वीटीवाई, जो भी आपको नंबर देना है, जितना नंबर ऑफ यूजर्स को आप मैंने मतलब एक्सेस देना चाहते हैं वो नंबर आप पुट करोगे। उसके बाद पासवर्ड सेट करोगे और लॉगिन। लेकिन मैं चाहता हूं कि कोई बंदा telnet करे, उससे पासवर्ड ना पूछे, डायरेक्टली एक्सेस मिल जाए। यहाँ पे मिल रहा है ना पासवर्ड। अगर मैं देखो, अगर मैं ऐसे एग्जिट करूं, मैं जैसे इसको एक्सेस करूंगा तो मुझसे क्या मांग रहा है ये,
पासवर्ड.
विदाउट पासवर्ड मैं सर्वर पे मतलब मैं राउटर पे लॉगिन ही नहीं कर सकता। लेकिन मैं बिना पासवर्ड के लॉगिन करना चाहता हूं, तो मैं यहाँ पे देखो क्या करूंगा।
Yes.
आपको पता होगा कि मैं लाइन वीटीवाई जीरो टू थ्री पे चला गया था और यहाँ पे मैंने क्या टाइप किया था, लॉगिन कीवर्ड टाइप किया था, टाइप किया था नहीं टाइप किया था। और इसी कीवर्ड से तो क्या मांग रहा था वो, पासवर्ड।
क्या था?
यहाँ पे दे दो आप नो लॉगिन, मतलब लॉगिन से पहले क्या लगा दो आप, नो लॉगिन। दैट्स मीन अब मेरे से क्या है कि ये मेरे से कोई पासवर्ड नहीं पूछेगा।
No no.
देखो डायरेक्टली एक्सेस आ गया राउटर का।
यस।
देखो मैं जैसे ही telnet करूंगा, जैसे ही मैं telnet करूंगा और एंटर मारूंगा, मेरे को डायरेक्टली एक्सेस मिल गया राउटर का। मेरे से इसने कोई पासवर्ड नहीं मांगा। क्यों नहीं मांगा? क्योंकि मैंने राउटर के ऊपर क्या कमांड दे दिया, नो लॉगिन। अब मैं दोबारा से लॉगिन दे दूंगा तो मेरे से ये क्या पूछेगा, telnet करूंगा, अब मेरे से क्या पूछेगा, पासवर्ड। और अगर मैं चाहता हूं कि पासवर्ड ना मांगे, यूजर नेम पासवर्ड मांगे, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, वहां पे लॉगिन लोकल टाइप करना पड़ेगा, लॉगिन लोकल। अब यहाँ पे telnet करूंगा तो telnet में भी ये क्या पूछेगा, यूजर नेम। समझ में आ रहा है ना? कुछ ऊपर से तेज तो नहीं बता रहा मैं, कुछ कहीं मैं फास्ट चल रहा हूँ, समझ में आ रही है ना सारी चीजें?
No no. हाँ सर।
तो हाँ, तो ये मेरा था telnet करने का तरीका। फिर आप क्या करो, फिर यहाँ से यूजर नेम पासवर्ड बना लो एक। मैंने दे दिया user name Raj, password is Raj. लो भाई, password user name Raj, password is Raj, आ गया एक्सेस।
यस।
तो हमने आज telnet भी कर लिया, ठीक है। तो ये telnet की कॉन्फ़िगरेशन थी, किस तरह से हम लोगों ने किसी राउटर को telnet कैसे करते हैं। कोई डाउट इसके अंदर?
No.
Okay, so telnet के बाद हम लोग नेक्स्ट पढ़ेंगे एसएसएच। एसएसएच को पढ़ने के बाद हम लोग उसी दिन करेंगे packet flow. Packet flow very very important है, very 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 important है। इस पैकेट फ्लो एक आपका ऐसा कंसेप्ट है जिसमें आपको ये पता लग जाता है कि दो पीसी नेटवर्क के अंदर किस तरीके से कम्युनिकेशन करते हैं और पैकेट के अंदर क्या-क्या इंफॉर्मेशन एक्सचेंज हो रही होती है इनके बीच में, वो सारी चीजें आपको पैकेट फ्लो के अंदर पता लगेगा।
ठीक
लेकिन उससे पहले हम लोग क्या करेंगे, एसएसएच को कंप्लीट करेंगे। ये प्रैक्टिकल करने के बाद फिर हम पैकेट को, क्योंकि पैकेट फ्लो हमारा क्या है, एक थियोरेटिकल कंसेप्ट है, ठीक है। और उसके बाद हम लोगों के चलेगी फिर राउटिंग, और जैसे कि राउटर का बैकअप लेना, राउटर का पासवर्ड ब्रेक करना, ये बहुत छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं।
ठीक।
ये एक दिन के टॉपिक्स, एक दिन में हम मल्टीपल वो छोटे-छोटे टॉपिक्स कर सकते हैं, वो हम एट द एंड करेंगे। लेकिन इनिशियली हम लोग ये एसएसएच करेंगे। एसएसएच करने के बाद हम लोग पैकेट फ्लो देखेंगे और उसके बाद उसके नेक्स्ट क्लास में हम लोग राउटिंग स्टार्ट कर देंगे, विच इज स्टैटिक राउटिंग। तो आने वाले टॉपिक्स वेरी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और बहुत ही मजेदार कंसेप्ट्स हैं, ठीक है। तो अगर कुछ डाउट से कुछ क्वेरी हो तो पूछ सकते हो,
नो सर.
ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं, एक सेकंड पहले मैं रिकॉर्डिंग को पॉज कर दूं।